हेलो स्टूडेंट्स, कैसे हैं आप सब। तो हम पढ़ रहे थे हमारा क्लास 11 फिजिक्स का chapter 4 motion in a plane, और ये आज हमारा Projectile Motion के लिए फोर्थ पार्ट है। इससे पहले वाले वीडियो में मैंने आपको बताया था कि अगर आप किसी एक हाइट पे हैं और उस हाइट पे आप बैठ के आप मायूस हैं, उदास हैं बड़े, और एक पहाड़ पे बैठ गए आराम से जाके और वहाँ पत्थर उठा रहे हैं, नीचे फेंक रहे हैं, ऐसे Projectile Motion के लिए हमने बात करी थी जब आप किसी एक हाइट से किसी ऑब्जेक्ट को प्रोजेक्टाइल कर रहे हैं। आज हम बात करेंगे कि Inclined Plane से अगर आप प्रोजेक्टाइल कर रहे हो, downwards to upwards, upwards to downwards, यानी नीचे से ऊपर की तरफ, यानी जो प्लेन है उससे आप नीचे से ऊपर की तरफ भी फेंकेंगे और ऊपर से वापस नीचे की तरफ भी फेंकेंगे। अगर आपने पिछला वीडियो नहीं देखा है तो ऊपर आई बटन पे लिंक है, वहां से जाकर के आप उस वीडियो को देख सकते हैं। उससे पहले दो वीडियोज के अंदर हमने इक्वेशन ऑफ ट्रेजेक्टरी के बारे में बात कर ली है और बेसिक्स हैं, यानी ग्राउंड से ग्राउंड पे आप अगर, आ, कोई ऑब्जेक्ट को फेंक रहे हैं तो वो किस तरह से बिहेव करेगा, उसके लिए आप, आ, जो टाइम ऑफ फ्लाइट है वो कैसे फाइंड आउट करेंगे, मैक्सिमम हाइट कैसे फाइंड आउट करेंगे, आ, रेंज कैसे फाइंड आउट करेंगे, वो सारी चीज़ें हम डिस्कस कर चुके हैं। तो Projectile Motion का ये फाइनली फोर्थ पार्ट है और आज हम देख लेंगे कि हमारे पास अगर Inclined Plane है, देखो ये लिखा हुआ है projection from an inclined plane, तो जैसे ये हमारा एक प्लेन है, ये हमारा सिंपल सा एक प्लेन है और यहाँ पे हम हैं, ठीक है, ये हैं हम और चलो आप हो ये, है ना, और यहाँ से आपने एक स्टोन लिया, आपने एक यहाँ से स्टोन लिया और ये आपने फेंका और ये आकर के गिरा यहाँ की तरफ, ठीक है। तो सिंपल आपने क्या किया, एक स्टोन यहाँ से उठाया, डाउनवर्ड से कहाँ की तरफ फेंका, अपवर्ड्स की तरफ, डाउनवर्ड से डाउनवर्ड्स टू अपवर्ड्स, ठीक है। आपने डाउनवर्ड से कहाँ की तरफ फेंका, अपवर्ड्स। अब ये सिचुएशन उलट भी हो सकती है, उल्टा कर दो इस सिचुएशन को कि भाई अगर आपने ऐसे रखा है इसको उठा के उल्टा रख दो, ठीक है। इस बार इसको ऐसे रखेंगे तो ये हमने, इस बार आप कहाँ पे बैठोगे, इस बार आप बैठोगे ऊपर जो ये Inclined Plane है इसकी हाइट पे जा करके, है ना, यहाँ पे बैठो आप, ठीक है, ये यहाँ पे आप हो और यहाँ से आपने एक ऑब्जेक्ट लिया और ये आपने फेंका ऊपर से ऑब्जेक्ट नीचे की तरफ, ठीक है। तो ये दो केस इसमें हो सकते हैं, डाउनवर्ड्स टू अपवर्ड्स या फिर दूसरा केस क्या है, अपवर्ड्स टू अपवर्ड्स टू डाउनवर्ड्स। तो या तो आप ऊपर से नीचे की तरफ फेंक रहे हो, ठीक है, देखो नीचे से ऊपर की तरफ फेंका आपने, डाउनवर्ड्स टू अपवर्ड्स, तो आपने ऐसे लिया पत्थर और ये फेंका, Inclined Plane पे फेंका, ये आपका Inclined Plane है और इस पे आप फेंक रहे हो, है ना। और दूसरा क्या है कि आप ऊपर बैठ गए, प्लेन के ऊपर बैठ गए, है ना, वहां से आपने पत्थर उठाया और ये आपने फेंका नीचे, है ना। तो यहां से क्या है, अपवर्ड्स टू डाउनवर्ड्स।
ये दो केसेस आपको समझ में आ गए। ये हो आप, ये आपका प्रोजेक्टाइल है, आपने प्रोजेक्टाइल यहाँ से फेंका ऊपर की तरफ, और दूसरा आपने क्या किया, ऊपर थे और ऊपर से आपने फेंका नीचे की तरफ। ये इंक्लाइंड है, वो कितना एंगल बना रहा है, थीटा। ये वाला इंक्लाइंड भी कितना एंगल बना रहा है, थीटा। ठीक है, सिंपल है भाई। नीचे से हॉरिजॉन्टल तो ये है ना, ग्राउंड तो हमारा ये है ना, नीचे वाला ये है ग्राउंड तो हमारा, देखो ये है ग्राउंड तो हमारा ये है, ठीक है। लेकिन ग्राउंड के साथ ये इंक्लाइंड जो प्लेन है, है ना, ये फिसलन पट्टी एक तरह की है ना, ये कैसा एंगल बना रही है, ये एंगल बना रही है थीटा। अब इसके ऊपर हम जिस हाइट पे फेंकेंगे उसके साथ भी एक एंगल बनेगा अल्फा, उसकी भी मैं बात करूंगा। पहले इसका स्क्रीनशॉट ले लो एक बार। ये हमारी पहली सिचुएशन है डाउनवर्ड्स टू अपवर्ड्स। तो नीचे की तरफ से ऊपर की तरफ जब आप फेंकोगे तो क्या होगा, देखो ये आप यहाँ पे हो और यहाँ से आप फेंक रहे हो ऊपर की तरफ। तो आपको एक चीज़ यहाँ से देखनी होगी, देखो ये हमारा ग्राउंड लेवल है और ये जो Inclined Plane है ये कितना एंगल बना रहा है, थीटा एंगल बना रहा है। तो क्या हम इसको थोड़ा सा टिल्ट करके, मतलब ये अगर थीटा एंगल को मैं हटा दूं यहाँ से, तो क्या मेरी ये सरफेस नीचे की तरफ आ जाएगी? समझ पा रहे हो? ये मेरा प्लेन है ऐसे, ये ऐसे है, मतलब ऐसे है, और ये ऐसे कर दूं इसको, समझो बात को। तो यहाँ से जब मैं इसको फेंकने लग रहा हूँ ऊपर की तरफ, तो यहाँ जो एंगल बन रहा होगा, ये जो एंगल है मैं इसको ले रहा हूँ अल्फा, ठीक है। तो एक एंगल मेरा थीटा है और दूसरा एंगल मेरा क्या है, अल्फा। यहाँ से हमने ये प्रोजेक्टाइल को फेंका, ये ऊपर कहीं भी जाके गिरा, ठीक है, ये ऊपर जा रहा है, कहीं भी जाके गिरा, लेकिन इसने जब हमने फेंका था तो क्या एंगल बनाया था, अल्फा एंगल बनाया था। अब आपको पता है कि दो कंपोनेंट होते हैं। ये जो हमारा प्रोजेक्टाइल था इसकी वेलोसिटी दो तरफ होगी, एक तो कहाँ की तरफ होगी, एक तो इस तरफ होगी, एक तो इस तरफ होगी, डेफिनेट सी बात है, और एक कहाँ होगी, इसके ठीक परपेंडिकुलर होगी, ऐसे होगी ना परपेंडिकुलर, ये बिल्कुल इसके परपेंडिकुलर होगी। ये दो डायरेक्शन में इसकी वेलोसिटी होगी भाई, दो कंपोनेंट होंगे ना। अगर आपने इसको you velocity से फेंका है, अगर आपने इसको you velocity से फेंका है तो इसके दो कंपोनेंट होंगे। जब आप नीचे से फेंक रहे थे तब एक कंपोनेंट ऐसे था, एक सीधा था, लेकिन अब वो सरफेस ऐसी तो बची नहीं, अब वो तो थीटा, थीटा पे चली गई सरफेस, तो एक कंपोनेंट ऐसे होगा, एक कंपोनेंट ऐसे होगा, समझो बात को, है ना। तो यहाँ पे ये जो है जहां थीटा होता है, अब यहाँ अल्फा है, तो अल्फा वाला कंपोनेंट को क्या लिख दूं, you velocity से फेंका है, क्या मैं इसको लिख दूं you cos theta, यानी you cos alpha, theta की जगह अल्फा आ चुका है, तो ये मैंने लिखा you cos alpha. इतनी बात आपको क्लियर होनी चाहिए, देखो है ना, यहां से ऊपर की तरफ मैंने फेंका तो मैं यहां पे क्या लिख दूं, you sine alpha.
अब इसमें यार कोई दिक्कत थोड़ी होगी आपको भाई, ये u sine alpha है, ये u cos alpha है, ये u velocity है, वेलोसिटी किसी भी वेक्टर के दो component, x component y component. भाई ये इसकी x डायरेक्शन है ना, ये इसकी कौन सी डायरेक्शन है, x। ये थोड़ी है इस बार x, ये तो फेंक तो इधर रख रहे हैं ना हम, जो हमारा देखो क्या है इंक्लाइन सरफेस है उस पर फेंक रहे हैं, Inclined Plane पे फेंक रहे हैं। अच्छा इधर की तरफ कौन सी डायरेक्शन है, y। तो अल्फा का x डायरेक्शन में कंपोनेंट, इस वेलोसिटी u का x डायरेक्शन में कंपोनेंट u cos alpha और y डायरेक्शन में कंपोनेंट u sin alpha. समझ में आ रही होगी ना ये बात। अच्छा अब एक बात बताओ, जब आपने ग्राउंड के लिए पढ़ा था तो आपने ये पढ़ा था कि जब आप यहां से देखो ये ग्राउंड था आपके पास, और ग्राउंड से आप ग्राउंड पे अगर कुछ भी फेंक रहे थे, ग्राउंड से आप ग्राउंड पे अगर कुछ भी फेंक रहे थे, ये आपका ऑब्जेक्ट है और ये आप अगर ऐसे फेंकने लग रहे थे, तो आपको एक चीज पता थी कि एक्स डायरेक्शन की वेलोसिटी कभी चेंज नहीं होती थी, क्योंकि एक्स डायरेक्शन में ग्रेविटेशन लगता ही नहीं था। वाई डायरेक्शन में जब आप देखते थे, वाई की तरफ की जब आप मोशन देखते थे, तब आप देखते थे कि यार ग्रेविटेशन नीचे की तरफ काम कर रहा है, मतलब ये ऑब्जेक्ट ऐसे जाता था, एक तो एक तो इसका आप ये लेते थे, दूसरा ये, ये दो कंपोनेंट होते थे, X component Y component. X component पे ग्रेविटेशन काम नहीं करता था क्योंकि ऐसे जा रहा है परपेंडिकुलर, हाँ इस पे इसकी वेलोसिटी भी चेंज नहीं होती थी। पर अब देखो सिचुएशन बदल गई है, अब क्या हो रहा है, ये हमारा ये हमारा ग्राउंड है, ठीक है, ये ग्राउंड हो गया हमारा, ओके। हमारा Inclined Plane तो ऐसे ऊपर की तरफ है, ये हमारा प्लेन हो गया, और एक कंपोनेंट हमारा ऐसे है, है ना, वेलोसिटी का कंपोनेंट तो एक ऐसे है और दूसरा ये है ऐसे, ये सिचुएशन है हमारे पास। लेकिन ग्रेविटेशन अब भी कहाँ काम कर रहा होगा यार, ग्रेविटेशन कहीं ना कहीं तो काम करेगा ना। पहले तो ऐसी सिचुएशन नहीं थी हमारे पास, ऐसी थी तो यहाँ पे सीधा जा रहा था, अब तो ये ऐसे ऊपर की तरफ जा रहा है, कुछ हाइट पे है, कुछ हाइट पे है तो ग्रेविटेशन तो काम करेगा। तो इस बार एक्स डायरेक्शन के लिए एक्सेलरेशन जीरो नहीं होगा, इस बार वाई डायरेक्शन के लिए भी एक्सेलरेशन जीरो नहीं होगा। पहले भी खैर वाई के लिए तो एक्सेलरेशन जीरो नहीं था, पर एक्स के लिए हो जाया करता था। ये आपकी एक्स डायरेक्शन, ये आपकी एक्स डायरेक्शन, ये आपकी वाई डायरेक्शन, और ग्रेविटेशन कहाँ काम कर रहा है, यहाँ कर रहा है नीचे। एक बात बताओ यार, ये एंगल थीटा है क्या? ये एंगल थीटा है, डेफिनेट सी बात है। तो ये एंगल अगर थीटा है तो ये एंगल कितना है भाई, ये पूरा एंगल क्या है, ये पूरा एंगल देखो 180 है अगर इसको ऐसे देखा जाए। अच्छा तो यहाँ पे अगर परपेंडिकुलरली देखा जाए इस तरह से, अगर मैं इसका एक कंपोनेंट ऐसे लूं परपेंडिकुलरली, ग्रेविटेशन भाई जी तो यहाँ काम कर रहा है ग्रेविटेशन, तो तो एक कंपोनेंट अगर इस तरह से लिया जाए तो ये ये वाला एंगल कितना है भाई, ये पूरा ये पूरा तो 90 है ना, देखो यहां से लेके और यहां तक ये पूरा 90 है, ये पूरा 90 है। ये एंगल कितना है, 90 माइनस थीटा। तो ये बचा हुआ, ये केवल इस एंगल को अगर मैं हटा दूं, इस एंगल को हटा दूं, तो ये जो एंगल बचा, ये क्या मेरे पास थीटा बचा? ये आप मैथ में वैसे पढ़ चुके हो ये चीज़। ये पूरा अगर 90 है और ये एंगल थीटा है तो ये वाला एंगल भी थीटा ही आता है हमेशा, और मैं भी पहले बता चुका हूँ, है ना। तो यहाँ जब हमने वेक्टर्स के लिए पढ़ा था तब बताया था Inclined Plane के लिए, तो ये एंगल आपका थीटा है, तो ठीक है, यहाँ थीटा है तो ग्रेविटेशन के भी दो कंपोनेंट होंगे, एक तो इस तरफ होगा और एक इस तरफ। भाई acceleration is also a vector quantity and what is gravitation, acceleration due to gravity, याद है ना भाई। ये भी तो एक ग्रेविटेशन, ग्रेविटेशन भी तो एक्सेलरेशन ही है ना। तो इसके भी दो कंपोनेंट है, एक ये कंपोनेंट एक्स कंपोनेंट, एक वाई कंपोनेंट। मतलब यहाँ पे एक्स है, यहाँ पे वाई है, सॉरी नीचे की तरफ वाला कंपोनेंट तो वाई होगा, ठीक है। अब ये वाला वाई कंपोनेंट और ये वाला वाई कंपोनेंट आप देख पा रहे हो, दोनों एक दूसरे के अपोजिट डायरेक्शन में है। अगर मैं इसको यहां पे शिफ्ट कर दूं यहां, तो ये और ये दोनों, ये ऊपर पॉजिटिव में वाई है तो ये नीचे की तरफ वाई है, समझ लेना इस बात को। यहां पे आप देखो थोड़ा सा इधर की तरफ ये कंपोनेंट, इसको मैं क्या लिखूं, g sine theta, g sine theta, भाई एंगल थीटा है तो थीटा आएगा, और इधर थीटा किसके साथ बन रहा है, जी का, इधर तो ये आ जाएगा g cos theta, g cos theta. अब ग्रेविटेशन कहां की तरफ काम कर रहा है, नीचे की तरफ, तो वाई डायरेक्शन का कंपोनेंट ये है तो नीचे की तरफ होगा तो नेगेटिव आना ही है भाई, माइनस जी लेते थे तब भी हम, ये भी माइनस जी आएगा क्योंकि एक्स एक्सिस की पॉजिटिव तो उधर है लेकिन एक्स एक्सिस के नेगेटिव में एक्सेलरेशन काम कर रहा है, तो इसका मतलब माइनस जी। इस चीज को फील करते हैं, देखो कैसे करोगे। मैंने यहां से कोई कुछ फेंका, उठाया और ये मैंने फेंका, अब धीरे धीरे क्या उसकी स्पीड एक्स डायरेक्शन में कम होती जाएगी Inclined Plane पे? वैसे तो नहीं होती, वैसे तो कांस्टेंट बनी रहती है, रेंज बिल्कुल वही आती है, लेकिन अब अगर मैं फेंक रहा हूं ऐसे Inclined Plane पे तो उसकी वेलोसिटी धीरे धीरे एक्स डायरेक्शन में कम होती जाती है। क्यों? क्योंकि माइनस डायरेक्शन में, अपोजिट डायरेक्शन में एक्सेलरेशन काम करता रहता है। मैंने यहां से उठा के कुछ फेंका, ये मैंने फेंका, तो इसकी वेलोसिटी एक्स डायरेक्शन में कम होती जाती है क्योंकि नेगेटिव में भी एक्सेलरेशन काम कर रहा है। तब कांस्टेंट होती थी वेलोसिटी, अब नहीं होगी, ध्यान रखना एक्स डायरेक्शन में। तो ये चीज मैं समझ चुका यहां से। तो देखो मैं सेम चीज अप्लाई कर रहा हूं भाई, इसका ये एक तो ये कंपोनेंट हुआ ग्रेविटेशन का, अब ये ग्रेविटेशन का कंपोनेंट है, ध्यान रख लेना। ये क्या है मेरे पास, minus g cos theta, minus g cos theta, और इस डायरेक्शन में भी मेरे पास ग्रेविटेशन का एक कंपोनेंट आ गया है, और वो कौन सा आ गया है देखो, माइनस जी साइन थीटा।
Minus g sine theta. ये बात जिसको समझ में आ गई ना, उस ये समझ लो projectile motion in inclined plane complete, बस ये बात ही है जो है वो, ठीक है। यहां से देखो, आपने ऐसे फेंका यू वेलोसिटी से, आपने ऐसे फेंका यू वेलोसिटी से, ठीक है, तो इसके दो कंपोनेंट होंगे। अब ग्राउंड पे तो होगा नहीं, क्योंकि ये तो एक्स एक्सिस तो इस बार हम इसको मान के चल रहे हैं, ये है हमारी एक्स एक्सिस, तो नीचे वाली तो एक्स एक्सिस रही नहीं, वो तो ग्राउंड लेवल अलग हो गया इस बार। तो जो हमारा प्लेन है ये एक्स एक्सिस है, और इस सिचुएशन के लिए यहाँ पे हमारा एंगल अल्फा है, ठीक है। तो ये क्या हो गया, you cos alpha, ये हो गया you sine theta, ये वेलोसिटी के दो कंपोनेंट। अब ग्रेविटेशन के भी इस बार दो कंपोनेंट, ग्रेविटेशन परपेंडिकुलर काम कर रहा है, ये देखो ये कर रहा है, ये परपेंडिकुलर, यहां भी परपेंडिकुलर कर रहा होगा, यहां भी परपेंडिकुलर कर रहा होगा। तो इसके दो कंपोनेंट, एक तो जी कोस थीटा, क्योंकि यहां पे जो एंगल है वो थीटा है, अभी तो बताया यार, ये रहा थीटा कैसे है वो बता दिया, यहाँ एंगल थीटा है, सेम एंगल आते हैं, यहाँ अल्फा होता है, यहाँ अल्फा आता, पचास होता पचास आता, साठ होता साठ आता, समझ जाओ, है ना। तो यहाँ पे थीटा एंगल है, इसलिए इधर क्या आया जी कोस थीटा, और इधर क्या आया जी साइन थीटा। इसका स्क्रीनशॉट ले लो एक बार। अब मैं इस एक्स एक्सिस को थीटा एंगल रोटेट करूंगा, <clears throat> समझना बात को। ये जो मेरी एक्स एक्सिस है भाई, मैं इसको थीटा एंगल रोटेट करूंगा, मैं इसको बराबर ग्राउंड में लेके आऊंगा। भाई मेरा Inclined Plane कितने एंगल पे, थीटा पे। अगर मैं थीटा रोटेट कर दूं तो ये ऐसे आ जाएगा, सीधा आ जाएगा ना भाई, सारी चीजें मैं निकाल चुका हूं, मैं इसको रोटेट कर दूं तो ये जो मेरी सरफेस थी इसको मैं थीटा एंगल पे थी, मैं इसको ऐसे यहां पे ले आऊंगा, ले आते हैं चलो। तो ये हमने सिचुएशन बनानी है इसको रोटेट करने के बाद। We are rotating, rotating with angle, angle theta. तो एंगल थीटा पे हम हमारे Inclined Plane को क्या कर रहे हैं, रोटेट कर रहे हैं, एंगल थीटा, एंगल थीटा, ठीक है। एंगल थीटा पे हम क्या कर रहे हैं, रोटेट कर रहे हैं हमारे प्लेन को, ठीक है। देखो जो जो चीजें हैं उसको बना दो, इसी के हिसाब से बना दो, है ना। अब ये यहां था तो ये परपेंडिकुलर पे आ जाएगा, तो ये हमने लिया एक हमारा ये हो गया, ये वाई एक्सिस हो गई, ठीक है। ये एक्स एक्सिस तो इधर होगी, तो ये तो होगी एक्स एक्सिस, ठीक है, इसमें कोई दिक्कत नहीं। अच्छा ये you cos theta है तो ये भी इधर आ गया होगा, पहले ये इधर था, अब थीटा एंगल रोटेट कर दिया तो नीचे आ गया, तो यहाँ पे ये आ गया you cos alpha, ये you cos alpha आ गया। ये एंगल क्या था, यहाँ से अब ये पहले वैसे जा रहा था तो अब ऐसे जा रहा होगा, डेफिनेट सी बात है ना, अब इधर ऐसे जा रहा होगा ना, तो u velocity से जा रहा है तो u, u cos alpha, भाई यहाँ पे एंगल क्या है, अल्फा है, इसीलिए ये u cos alpha है। इधर ही है क्या आया होगा, u sine alpha, यहाँ पे you sine alpha. अच्छा ये थीटा ये तो गायब हो गया ना, हमने इसको थीटा रोटेट कर दिया नीचे की तरफ, ठीक है, बात समझ रहे होगे। अब ग्रेविटेशन काम कर रहा था, ग्रेविटेशन नीचे की तरफ काम कर रहा था, तो यहाँ से ये हमारा ग्रेविटेशन एक तो डाउनवर्ड्स काम कर रहा है वाई एक्सिस के बिल्कुल, वाई एक्सिस के वाई डायरेक्शन के बिल्कुल डाउनवर्ड्स काम कर रहा है। कितना कर रहा है, minus g cos theta, minus g cos theta. भाई सारी चीज़ें वही लिख रहा हूँ, देखो मैं, आप मेरे को ये नहीं बोलेगा कोई भी कि सर आपने ये क्या लिख दिया, आप पहले समझ लो आप, है ना। अच्छा यहाँ से जी साइन थीटा, यहाँ से जस्ट इधर जी साइन थीटा काम कर रहा था, तो ये मेरा क्या है इधर, ये क्या है, माइनस जी साइन थीटा। हो गया रोटेट, जो जो ऐसे था उसको मैंने सबको ऐसे कर दिया, देख पा रहे हो आप, ठीक है। अब हम इसके एक्स डायरेक्शन और वाई डायरेक्शन दोनों को स्टडी करेंगे। मैं इधर वाले को रफ कर रहा हूं, चाहो तो इस एक बार स्क्रीनशॉट और ले लो। एक्स डायरेक्शन और वाई डायरेक्शन दोनों को स्टडी करेंगे। एक्स डायरेक्शन के अंदर सारी चीजें देखेंगे और वाई डायरेक्शन के अंदर देखेंगे, ठीक है, ठीक। अगर एक्स डायरेक्शन की बात करें, अगर एक्स डायरेक्शन की बात कर लें यहां से देखो, तो एक बार ये बताओ कि initial velocity in x direction, initial velocity in x direction क्या है भाई? You velocity से जा रहा है, ये जा रहा है। एक्स डायरेक्शन में इनिशियल वेलोसिटी क्या है, मतलब एक्स तो ये है ना, u cos theta, u cos alpha. वहां पे you cos theta होती थी, यहां पे you cos alpha. इतनी बात क्लियर है। क्या इसका एक्सेलरेशन जीरो है? तब होता था, अब नहीं है। तो एक्सेलरेशन इन एक्स डायरेक्शन क्या है, ये देखो, acceleration in x direction minus g sine theta, minus g sine theta, ठीक है। इसी तरह वाई डायरेक्शन के लिए लिख लेंगे, वाई डायरेक्शन के लिए लिखेंगे। देखो वाई डायरेक्शन के अंदर जो इनिशियल वेलोसिटी है वो क्या है, अरे यही तो है, u sine alpha, u sine alpha. Acceleration in y direction क्या है, ये देखो एक्सेलरेशन नीचे की तरफ, वाई डायरेक्शन का एक्सेलरेशन नीचे की तरफ काम कर रहा है, ये कितना कर रहा है, माइनस जी कोस थीटा। तो ये हमने लिखा माइनस जी कोस थीटा। यहां तक आपको अगर बात समझ में आ गई है, बहुत बढ़िया हो गया है, बस अब कुछ नहीं बचा है ना। अब वही सारी चीज़ें, टाइम ऑफ फ्लाइट निकालेंगे, मैक्सिमम हाइट निकालेंगे, अम, रेंज निकालेंगे मैक्सिमम, वो सारी चीज़ें हैं यार, है ना। तो देखो क्या क्या हमें फाइंड आउट करना होगा। सबसे पहला इसके लिए हम फाइंड करेंगे time of flight, time of flight, दूसरा मैक्सिमम हाइट, मैक्सिमम हाइट और तीसरा रेंज। ये रेंज किसमें निकलता है? हमेशा एक्स डायरेक्शन में निकलता है, पता होगा ना आपको। रेंज तो ये है, यहाँ से लेकर के यहाँ तक आर है ना। टाइम ऑफ फ्लाइट मतलब यहाँ से यहाँ तक जाने में कितना टाइम लिया, ठीक है। तो time of flight, maximum height और रेंज, ये हम फाइंड आउट करने जा रहे हैं, है ना। स्क्रीनशॉट लो, फिर टाइम ऑफ फ्लाइट की बात करते हैं। टाइम ऑफ फ्लाइट के लिए हमेशा कौन सी डायरेक्शन को स्टडी करते हैं? वाई डायरेक्शन को स्टडी करना पड़ता है। आपने पहले भी किया है, जब हमने ग्राउंड से ग्राउंड फेंका था, जब हमने एक हाइट पे खड़े होके फेंका था, तब भी आपने देखा था। तो देखो, वाई डायरेक्शन को स्टडी करना है, वाई डायरेक्शन को स्टडी करना है, मतलब यहाँ पे इस पॉइंट से और इस पॉइंट तक पहुँचने में, अब ये Inclined Plane है, हमने इसको थीटा रोटेट कर रखा है, ध्यान, ये बात ध्यान रखना, इसलिए तो ये आया है जी sine theta g cos theta, है ना, नहीं तो नहीं आता। ये अगर स्मूथ होता तो फिर इधर तो कांस्टेंट वेलोसिटी हो जाती, मतलब सीधा होता तो ऐसे ऐसे होता तो, पर ये ऐसे था, इसको रोटेट करके लाए हैं इधर, ये इसलिए आया है, है ना। देखो हम लगाएँगे equation S equals to U T plus half A T square, हम लगाएँगे S equals to U T plus half A T square. हमें time of flight find out करना है। हमें क्या चाहिए? हमें displacement in Y direction, by displacement in Y direction कितना हुआ? देखो यहां से गए और यहां तक पहुंच गए। आप बोलोगे सर डिस्प्लेसमेंट तो हुआ है, shortest distance from initial position to final position. अरे भाई मैं वाई डायरेक्शन की बात कर रहा हूं, वाई डायरेक्शन में आप यहां से यहां तक गए, वापस यहां से यहां तक आ गए। अरे यहां से यहां तक गए, यहां से वापस यहां तक आ गए, तो क्या वाई डायरेक्शन में कोई डिस्प्लेसमेंट हुआ? ये तो एक्स में है, तो वाई डायरेक्शन में तो डिस्प्लेसमेंट जीरो है। ये बात पकड़ पा रहे हो, समझ में आ रही है? Zero. Initial velocity in Y direction क्या है, वो तो अभी अभी बताई थी। ये देखो वाई डायरेक्शन में u sine alpha, u sine alpha. और क्या चाहिए हमें? टी, टी तो हमें निकालना ही है, टाइम ऑफ फ्लाइट। अच्छा, उसके बाद एक्सलेशन, एक्सलेशन कौन सी डायरेक्शन में? एक्सलेशन कौन सी डायरेक्शन में? वाई डायरेक्शन में। भाई वाई डायरेक्शन को स्टडी कर रहे हैं तो उसी में लिखेंगे ना सारी चीजें। वाई डायरेक्शन में हमारा एक्सलेशन देखो ये है नीचे की तरफ, minus g cos theta, minus g cos theta, ठीक है, रख दो बस, कुछ नहीं करना। एस की वैल्यू है जीरो, यहां पे रखो इक्वेशन में, एस की वैल्यू क्या है? जीरो। अच्छा, फिर यू टी इनिशियल वेलोसिटी क्या है देखो, u sine alpha, u sine alpha, और टी तो हम निकाल ही रहे हैं। अच्छा, उसके बाद देखो plus half A T square plus half acceleration कितना है देखो, माइनस जी कोस थीटा, तो ये लिखा हमने माइनस जी कोस, इसको थोड़ा नीचे लिख देते हैं यार, है ना, तो प्लस यहाँ पे क्या आ जाएगा, प्लस हाफ और माइनस जी कोस थीटा, और फिर उसके बाद टाइम का क्या हो जाएगा, जी टी स्क्वायर, टाइम का स्क्वायर। ये सारी चीज़ें समझ आ रही है ना। देखो हमने u की वैल्यू रखी, t रखा, फिर हाफ रखा और फिर एक्सेलरेशन की वैल्यू रखी देखो यहाँ से, और फिर टाइम का स्क्वायर, सारी चीज़ें रख दी है। अगर इस माइनस को बाहर निकाल लोगे तो यहाँ से क्या हो जाएगा, सीधा सीधा ये हो जाएगा वन बाई टू, और माइनस को बाहर निकालते ही यहाँ क्या हो जाएगा, माइनस। अब इस पूरे टर्म को उठा के इधर ले आओ, प्लस हो जाएगा, यहाँ पे हो गया हाफ जी कोस थीटा और टी स्क्वायर इक्वल्स टू किसके इक्वल हो गया, ये, ये बचा ना, तो u sine alpha t, u sine alpha t. एक बात बताओ, यहाँ पे टी, टी स्क्वायर है, इधर टी है, है ना, तो स्क्वायर टी से कैंसिल आउट हो जाएगा। अब आपको तो क्या चाहिए, टी चाहिए, आपको सिर्फ ये टी चाहिए, इसको पूरे को उठा के उधर भेज दो, ये टू तो ऊपर चला जाएगा और u sine alpha upon cos theta, upon g cos theta ये आ जाएगा। इधर लिख देते हैं, देखो देखो u sine alpha तो पहले से है, तो t equals to u sine alpha, और ये टू कहाँ जाएगा, टू उधर जाएगा और अपोन में जी कोस थीटा, तो ये हमने लिखा टू और अपोन में हम लिखेंगे क्या, g cos theta, g cos theta, ठीक है। ये हमारे पास आ चुका है, ये हमारे पास आ चुका है टाइम ऑफ फ्लाइट का फॉर्मूला। पूरा जो टाइम लगेगा, पूरी इस फ्लाइट में जितना टाइम लगा, ये उसका फॉर्मूला है और ये बहुत इंपॉर्टेंट है, इसको आपको याद रखना है। तो अगर आपको एक बात याद है, जो हमारा जब हमने मोशन अंडर ग्रेविटी पढ़ा था, तब जो हमारा टाइम ऑफ फ्लाइट आया था वो क्या आया था भाई, t इक्वल्स टू हमारे पास वहां पे आया था टू यू अपॉन जी। वैसे u upon g, u upon g में फेंका, u upon जी में वापस आया, ऐसे था ना, तो टू कर दिया था हमने। अच्छा, यहां पे भी सेम बात है भाई, यहां वेलोसिटी इन वाई डायरेक्शन, क्योंकि वाई डायरेक्शन की स्टडी कर रहे हैं भाई, और ग्रेविटेशन इन वाई डायरेक्शन। अच्छा, वाई डायरेक्शन में वेलोसिटी कितनी है, u sine alpha, two u sine alpha. Gravitation y direction में कितना है, आ, ये देखो वाई डायरेक्शन में माइनस जी कोस थीटा, तो यही हमने लिखा है जी कोस थीटा। मैंने यार कुछ गलत तो नहीं लिखा, तो वो भी डायरेक्ट आप कर सकते हो, ठीक है। वहां भी आपको माइनस जी लेना होता था ये ग्रेविटेशन तो। तो, आ, ये है आपके पास कंप्लीट। तो ऐसा मत सोचो कि हम पता नहीं क्या लर्न कर रहे हैं, जो पहले पढ़ी हुई चीज़ें हैं वही आप दोबारा से पढ़ रहे हो, ऐसा मान के चलो, है ना। तो इसका स्क्रीनशॉट ले लो, टाइम ऑफ फ्लाइट का फॉर्मूला आ, आ चुका है। अब बात करेंगे मैक्सिमम हाइट के बारे में कि भाई मैक्सिमम कितना हाइट पे ये गया। देखो वाई डायरेक्शन की फिर से बात करनी पड़ेगी भाई, हाइट तो ऐसे ही देखेंगे। तो यहाँ पे ये जो है ना, ये है इसका एच मैक्सिमम, ये इसका एच मैक्सिमम है, अरे यही तो है ना, तो इसकी मुझे बात करनी है, इसको फाइंड आउट करना है। तो फिर से वाई डायरेक्शन को स्टडी करेंगे। वाई डायरेक्शन अब बहुत सिंपल है यार, कुछ नहीं है अब इसमें। अगर मैंने जो शुरू में बातें बताई थी ना आपको, अगर वो समझ में आ गई तो जितना आपने Projectile Motion पहले पढ़ रखा है बस वही है। इस बार मैं इक्वेशन का यूज करूंगा, v square equals to U square plus two A S. जो जो इसमें ची-, चीजें चाहिए वो ले लूंगा। भाई फाइनल वेलोसिटी वाई डायरेक्शन की मुझे चाहिए इस बार, फाइनल वेलोसिटी वाई डायरेक्शन की चाहिए। क्या इस पॉइंट पे आके वाई डायरेक्शन के अंदर, मतलब फाइनल वेलोसिटी वाई डायरेक्शन के अंदर क्या जीरो हो जाती है? मैक्सिमम हाइट पे वेलोसिटी जीरो हो जाती है, तभी तो ऊपर नहीं जा रहा। भाई हमने पत्थर ऐसे फेंका, अब ऊपर जा ही नहीं रहा, एक पॉइंट पे जाके रुक गया, तो वाई डायरेक्शन में उसकी वेलोसिटी क्या हो गई, जीरो हो गई ना, तो ऐसे यहाँ हो गई होगी। अच्छा देखो, तो ये वाई डायरेक्शन के अंदर जो वेलोसिटी है वो तो जीरो हो जाएगी। अच्छा initial velocity in Y direction वो तो हमें पता है, ये है u sine alpha, u sine alpha. अच्छा एक्सलेशन भी हमें पता है वाई डायरेक्शन में कितना है, अरे सब कुछ तो पता है आपको यार। एक्सलेशन वाई डायरेक्शन में कितना है, ये देखो एक्सलेशन वाई डायरेक्शन में minus g cos theta, minus g cos theta. अच्छा और क्या चाहिए आपको, डिस्प्लेसमेंट, ये और चाहिए, वही तो है हमारा एच मैक्सिमम। यहाँ नीचे से लेकर के ऊपर तक मैक्सिमम हाइट यही तो है, तो यही तो इसका डिस्प्लेसमेंट है, वही तो हमें चाहिए। तो S equals to displacement in Y direction हमारा क्या है, एच मैक्सिमम। अब हम निकालेंगे एच मैक्सिमम, है ना। देखो, देखो वी स्क्वायर तो मतलब जीरो का square equals to U square मतलब यू, यू साइन अल्फा, तो U square sine square alpha, ठीक है, plus two A S plus two, और एक्सलेशन क्या है, minus g cos theta, minus g cos theta, और साथ में एस, एस मतलब हमारा एच मैक्सिमम। अच्छा ये माइनस बाहर कर लूँ, ये माइनस बाहर कर लेते हैं, टू तो यहाँ पे रह ही जाएगा। चलो यहाँ पे चाहे इसको ऐसे ही कर दो, डायरेक्ट टू कर दो, मल्टीप्लाई तो है इस, इन सभी के साथ, ठीक है, इन सभी के साथ मल्टीप्लाई है, तो यहाँ पे ये माइनस हो जाएगा ना, माइनस हमने बाहर निकाला तो यहाँ से माइनस होगा, इधर माइनस होगा, है ना। देखो अब हमें एच चाहिए, तो इसको पूरी टर्म को उठा के हम इधर ले आए, ठीक है, तो ये हम ले आए टू जी कोस थीटा और इनटू में क्या है हमारा एच, इक्वल में बचा हुआ है U square sine square alpha, U square sine square alpha. हमें चाहिए एच, तो ये पूरी टर्म इसके नीचे खत्म। ऊपर लिख रहा हूँ, वहां लिखूंगा, है ना, ताकि फॉर्मूला हमें बाद में जरूरत पड़े तो मिल जाए। देखो एच हमें चाहिए, एच इक्वल्स टू ये पूरा का पूरा U square sine square alpha, ठीक है, तो ये हमने लिखा U square sine square alpha upon जो एच के साथ था वो क्या था, two g cos theta, Two g cos theta, two G घोटाला है ना, मजाक मजाक में बड़े बड़े मुद्दे है ना। टू जी घोटाला छोड़ो, टू जी घोटाला क्या था सब बच्चों को लगभग पता है, है ना। Two g cos theta, two g cos theta है ना। देखो तो ये आया हमारे पास, क्या आया हमारे पास, हमारे पास आया एच मैक्सिमम। लाइट को बड़ी समस्या है, एच मैक्सिमम, ठीक है, एच मैक्सिमम ये हमारे पास आ गया U square sine square alpha upon two g cos theta. और ये फॉर्मूला है जिसको आपको लर्न करना है, बहुत बढ़िया, बहुत इंपॉर्टेंट इंपॉर्टेंट फॉर्मूला है, तीन स्टार लगा दिए हमने, है ना। इसको, इसका स्क्रीनशॉट लो, समझ में तो आया ना यार। हमने v square equals to u square plus two A S use किया, वाई डायरेक्शन की स्टडी कर रहे थे तो सब कुछ वाई में लिया, वी भी वाई में लिया, यू भी वाई में लिया, ए भी वाई में लिया, एस भी वाई में लिया, सब वाई में लिया। स्क्रीनशॉट लो। तीसरी चीज निकाली हमने रेंज, दोनों चीजें निकाली अब तक, टाइम ऑफ फ्लाइट और हाइट मैक्सिमम दोनों को यहीं छोड़ दिया है। अब रेंज निकालेंगे, है ना। तो रेंज भाई किस डायरेक्शन में होती है? वैसे हमारा ये प्लेन था, याद है ना, हमने इसको थीटा पे रोटेट करके रखा है। ये हमारा ऐसे था, ये है ना, ये ऐसे, ये ऐसे था, हमने इसको थीटा पे रोटेट करके रखा है, है ना। अब हमें रेंज चाहिए, मतलब यहाँ से अगर फेंके थे तो आगे प्लेन पे कहाँ जाके गिरा होगा वो चाहिए। आर रेंज तो एक्स डायरेक्शन में होती है, तो स्टडी भी किसकी करोगे, एक्स डायरेक्शन की करोगे। तो स्टडी भी किसकी करेंगे, एक्स डायरेक्शन। स्टडी भी एक्स डायरेक्शन की करनी ही पड़ेगी, ठीक है। और रेंज चाहिए मतलब डिस्प्लेसमेंट चाहिए एक तरह से हमें एक्स डायरेक्शन का, तो s equals to U T plus half A T square use करूंगा। एक्सलेशन तो कांस्टेंट है ना, एक्सलेशन तो बदल नहीं रहा, एक्सलेशन तो कांस्टेंट है ना, है ना। तो ये मोशन तभी का, ये इक्वेशंस तभी काम कर रही हैं, ध्यान रखो, ये तीनों इक्वेशंस कब लगती हैं, जब एक्सलेशन कांस्टेंट होता है। अच्छा देखो हमें क्या चाहिए, हमें चाहिए रेंज, तो उसके लिए देखो क्या लगाएंगे हम, s equals to U T plus half A T square. लेकिन भाई इस बार डायरेक्शन बात हो रही है एक्स डायरेक्शन की, डिस्प्लेसमेंट एक्स डायरेक्शन में कितना है, अरे वही तो निकालना है सर, रेंज वही तो निकालना है। इनिशियल वेलोसिटी वाई डायरेक्शन में कितनी है, वाई, अच्छा एक्स डायरेक्शन में, सॉरी, you cos alpha, यही तो है, इधर वाई में है इधर एक्स में है, तो u cos alpha. Initial velocity in x direction क्या है, you cos alpha. अच्छा टी टाइम, टाइम तो है हमारे पास, ये रहा टाइम तो है ना, यहीं से रख देंगे उठा के। अच्छा उसके बाद एक्सलेशन, टाइम तो सब में सेम लगेगा ना भाई, वाई डायरेक्शन में जो टाइम आया वही एक्स का है, बराबर बात है भाई। एक पत्थर जाके वहां गिर गया, टाइम चाहे तुम वाई डायरेक्शन में निकाल लो चाहे एक्स में निकाल लो, बराबर आएगा टाइम तो। अच्छा एक्सलेशन आ, ये देखो एक्सलेशन हमें एक्स डायरेक्शन का चाहिए तो अपोजिट में काम कर रहा है माइनस जी साइन थीटा। तो ये हमने लिखा एक्सलेशन इन एक्स डायरेक्शन, तो कितना है माइनस वाई माइनस यार minus g sine theta, minus g sine theta. कैसा जी लिख दिया हमने, है ना, कोई बात नहीं। देखो लगा देते हैं फॉर्मूले में, है ना। देखो क्या है फॉर्मूला है हमारा ये एस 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 कितना है आर, रेंज चाहिए हमें आर। इनिशियल वेलोसिटी कितनी है, इनिशियल वेलोसिटी ये है u cos alpha, u cos alpha, ठीक है। टाइम कितना है वो है, यहाँ पे रखते हैं two u sine alpha, two u sine alpha upon g cos theta, g cos theta ये रखा हमने, plus half A T square, थोड़ा और इधर रखेंगे, plus half A T square. Acceleration कितना है minus g, minus g sine theta, तो ये हमने लिखा माइनस जी साइन थीटा, और टाइम फिर से कितना है, टाइम तो यही रहेगा, तो two u sine alpha upon g cos alpha cos theta, alpha नहीं कोस थीटा, और इसका स्क्वायर, भाई टी का स्क्वायर भी तो है, समझ में आ रहा है ना, है ना। देखो U T U T half A T square, ठीक है, बस उतना किया हमने। अब इसको सोल्व कर देते हैं। देखो u cos alpha, u sine alpha, ठीक है, two u cos alpha two sine alpha है ना, उसके बाद यू से यू मल्टीप्लाई होगा, यू स्क्वायर हो जाएगा, जी कोस थीटा, ठीक है, इसको छोड़ते हैं। इधर देखो एक जी यहाँ पे है, तो अगर मैं इस स्क्वायर को हटाऊं, मतलब ये जी स्क्वायर होगा, तो एक जी यहाँ से कैंसिल आउट हो जाएगा हमारा, इसका मतलब जी के लिए स्क्वायर हट जाएगा, भाई जी स्क्वायर आएगा तो एक जी को पहले कैंसिल आउट कर रहे हैं ना। तो ये कोस अल्फा है, ये साइन अल्फा है, मतलब ये साइन थीटा है, ये कोस थीटा है, और फिर ये साइन कोस स्क्वायर थीटा हो जाएगा बाद में, तो ये, और फिर u square sine square alpha, जो जैसा है उसको लिख देते हैं ना। देखो जो जैसा है उसको लिख दो, r equals to r equal, वैसे तो ये कंसेप्ट काम आएगा क्वेश्चन में, क्वेश्चन में तो बस ये जैसे जैसे मैं कर रहा हूँ ना, बस ये याद रख लेना, S equals to U T plus half A T square. Sir ये तो याद ही है, नाइन्थ से याद है। अच्छा ये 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 रख लोगे जो क्वेश्चन में दिया हुआ होगा, बस फिर कुछ याद रखने की जरूरत नहीं है, रेंज में झंझट में मत पड़ो, है ना, वही याद रखो सीधा। देखो क्या है आपके पास यू कोस अल्फा, अच्छा इसको अंदर मल्टीप्लाई कर देते हैं ना। देखो u two u square, two u square, two u square, sine alpha cos alpha, sine alpha cos alpha upon, upon में क्या है, अपॉन में क्या है जी कोस थीटा, अपॉन में है जी कोस थीटा। ये जी लग रहा है, सच बताना कमेंट करके, ये जी लग रहा था क्या?
सर लगता तो आपका जी कौन सा भी नहीं है, कोई बात नहीं। देखो यहाँ पे माइनस बाहर आ जाएगा, ये हमने लिखा माइनस, ठीक है। अब यहाँ से साइन थीटा है और यू स्क्वायर, ठीक है, तो टू यहाँ से देखो यहाँ पे टू है, यहाँ पे भी टू है, लेकिन ये टू का स्क्वायर है, फोर है, तो सबसे पहले तो वन बाई टू है, फिर साइन थीटा है, तो ये हमने लिखा one by two sine theta, है ना। उसके बाद क्या है, four u square sine square alpha, four u square sine square alpha upon, upon g, एक जी तो पहले कट चुका है, अकेला एक जी है, जी कोस स्क्वायर थीटा, तो ये हमने लिखा जी कोस स्क्वायर थीटा। कुछ कट रहा है तो काट दो, जो कट रहा है काट देना चाहिए, इधर से तो कुछ नहीं, टू है ना, वन को लिखो चाहे मत लिखो, इसको पूरे को टू को हटा ही देते हैं, कट ही गया बेचारा, ठीक है। यहाँ पे टू बचा है बस, इस फोर को हटा के यहाँ टू लिख देता हूँ, इस फोर को हटा के यहाँ पे टू लिख देता हूँ, बात खत्म। रेड से लिख दिया है, आपको ध्यान भी रहेगा, अलग से लिखा गया है, है ना। तो sine theta two u square sine square alpha upon g cos square theta, इसका एलसीएम लेना पड़ेगा, मुझे रफ करना पड़ेगा। देखो ऊपर वाला रफ करूंगा, ये वाला रफ करूंगा, आपको ये बात समझ में आ गई ना। एस रखा, फिर एस के अंदर जो जो हमें चाहिए उस सब की वैल्यू रखी, वो यहीं से रखा है सब, है ना। तो एक बार इसका स्क्रीनशॉट ले लो। इसका एलसीएम देखो कितना आएगा, g cos theta g cos square theta, तो यहाँ पे लिख देते हैं जी कोस स्क्वायर थीटा, ये इसका एलसीएम आएगा। ऊपर जो है लिख दो, पर उसको साथ मल्टीप्लाई करना पड़ेगा जी कोस थीटा से। रीजन है क्योंकि इधर अकेला जी कोस थीटा है। Two u square sine alpha cos alpha, इसको तो लिखते हैं पहले, two u square sine alpha cos alpha plus में साथ क्या आ जाएगा, अब देखो जी, जी तो इधर ठीक है, लेकिन यहाँ कोस स्क्वायर थीटा है, यहाँ केवल कोस थीटा है, तो साथ में कोस थीटा और चला जाएगा, cos theta cos theta minus, ये तो ऐसे कैसे आएगा, sine theta two u square sine square alpha, तो माइनस साइन थीटा जो है वैसा ही लिख रहा हूं, sine theta two u square two u square sine square alpha, थोड़ा नीचे लिख देता हूं, आगे क्या पता दिखेगा नहीं, साइन स्क्वायर अल्फा, है ना, समझ गए। ये आया हमारे पास यहां से, यहां से ये गया ऊपर, ठीक है। अब ये आपके पास कुछ कॉमन आ सकता है क्या इसमें, देखो यहां से two u square, two u square बिल्कुल आ जाएगा, साइन अल्फा, साइन अल्फा भी यहाँ से एक आ जाएगा, कोस अल्फा नहीं आएगा, साइन थीटा नहीं आएगा, ठीक है। तो जो बाहर आ सकता है उसको रखते हैं, two u square sine alpha, ये बाहर आ सकता है। तो अब यहाँ से क्या बचेगा, कोस अल्फा कोस थीटा, Cos alpha cos theta minus, minus देखो माइनस यहाँ से टू you square आ गया बाहर, साइन अल्फा आ गया, तो यहाँ पे भी क्या बचेगा, यहाँ पे बचेगा एक तो साइन अल्फा, यहाँ तो एक तो साइन अल्फा और एक साइन थीटा, ये बचेगा। तो साइन अल्फा, साइन अल्फा और साइन थीटा इसके डॉट में ही है, है ना। और अपॉन में क्या है, जो अपॉन में है वो क्या है, अपॉन में है जी cos square theta, जी कोस स्क्वायर थीटा, इसके आगे की टर्म है ये, ठीक है। बहुत बढ़िया चल रहा है ना। देखो ये आपको देख के ऐसा लगेगा कि यार ये बड़ी कॉम्प्लेक्स सी चीज़ है, क्या है, और कुछ नहीं है यार, जैसा लिखा है वैसा तो कर रहे हैं, एलसीएम लिया है उसके बाद जो आया उसको लिख लिया है। अब देखो ये अब एक फॉर्मूला बन गया cos alpha cos theta minus sine alpha sine theta. इसको आप ऐसे लो, cos A cos B minus sine A sine B, cos A cos B minus sine A sine B, क्या होता है, कोस ए प्लस बी होता है, cos A cos B minus sine A sine B, तो कोस ए प्लस बी होता है। तो इसका मतलब यहाँ आ जाएगा, देखो इसको मुझे रफ करना पड़ेगा यार, और कोई ऑप्शन है नहीं मेरे पास, है ना। स्क्रीनशॉट ले लो। देखो ये two U, U square sine alpha है, इसको ऐसे कैसे लिख देंगे यहाँ, two U square sine alpha, two U square sine alpha, है ना, ये कॉमन लिया था हमने, और जो था उसकी जगह क्या आ जाएगा, कोस अल्फा प्लस थीटा, और अपॉन में क्या है, जी cos square theta, जी cos square theta, this is equals to range. ये हमारा रेंज का फॉर्मूला आ गया है, ठीक है। फाइनली ये हमारा फॉर्मूला है किसका, रेंज का, ये हमारा रेंज का फॉर्मूला आ गया है। इंपॉर्टेंट है, इंपॉर्टेंट है, जिसकी कैपेसिटी है कि वो याद रखे रख लो, जिसकी कैपेसिटी नहीं है कोई खास जरूरत भी नहीं है, क्योंकि हमें कंसेप्ट चाहिएगा। यहाँ से आप कंसेप्ट को ध्यान में रखो, वो कंसेप्ट देखो, कंसेप्ट हमारा ये है, equals to U T plus half A T square, ये है। ये लगा के जो भी क्वेश्चन मिलेगा उसमें सारी वैल्यूज आपको दी हुई मिलेंगी भाई। Sine alpha, U, U sine alpha की वैल्यू मिलेगी, कोस, अ, यहाँ से कोस, कोस, अ, अल्फा की वैल्यू मिलेगी, थीटा की वैल्यू मिलेगी, सब मिलेगा ना। तो वहाँ से वो चीज़ें रख देंगे हम, इसमें तो कोई दिक्कत नहीं है। तो बस सीधा है, वैसे कोई खास दिक्कत नहीं है, ये मल्टीप्लाई है इनके, इनके साथ ना, ऐसा मत सोचना क्या है। तो स्क्रीनशॉट ले लो, फिर क्वेश्चन करेंगे। देखो क्वेश्चन है, if a projectile is projected by, एक प्रोजेक्टाइल है उसको प्रोजेक्ट किया गया है, फेंका गया है, ठीक है, by ten root two metre per second, initial velocity दे दी आपको, on a incline with angle 45 degree, इंक्लाइन के साथ एंगल कितना, अल्फा कितना दिया गया है, 45 डिग्री। फिर क्या बोल रहा है, and incline plane, and incline plane have angle with horizon, horizon के साथ Inclined Plane थीटा कितना एंगल बना रहा है, 37 degree. Then find time of flight, range, और हाइट मैक्सिमम, ये निकालना है। सिचुएशन को ड्रा कर लेते हैं। देखो सिचुएशन को ड्रा करेंगे, सबसे पहले हमारे पास क्या है, आ, ये है हमारा Inclined Plane, ठीक है। अब क्या बोल रहा है, इसने बोला कि प्रोजेक्ट किया गया इसको 10, तो इसकी इनिशियल वेलोसिटी ये प्रोजेक्ट किया गया, तो कितनी वेलोसिटी के साथ, 10 रूट टू, इस वेलोसिटी के साथ प्रोजेक्ट किया गया, प्रोजेक्ट किया इसको। उसके बाद इसके दो कंपोनेंट होंगे, एक एक्स कंपोनेंट होगा, ठीक है भाई, एक्स एक्सिस तो यही है ना एक्चुअली, और इस डायरेक्शन में क्या होगी, वो तो हमने थीटा रोटेट कर लिया था वहां पे, तो इसको भी कर लेंगे आप कहोगे तो, है ना। देखो, और हम नहीं, हम नहीं करेंगे इसको रोटेट, आप करोगे ना। ये एंगल हमें दिया गया है अल्फा, अल्फा एंगल हमें दिया गया है, ये लो अल्फा कितना है, projected by, uh, on a inclined with angle, incline के साथ जो एंगल है वो क्या है, 45 डिग्री, तो ये अल्फा हमारा कितना है, 45 डिग्री है। उसके बाद बोला है ये जो एंगल है वो कितना है, 37 डिग्री है। ये देखो बोल रखा है यहाँ पे, है ना, कि Inclined Plane है वो एंगल बनाता है होरिजोन के साथ, कितना बनाता है, ये 37 बनाता है। तो एक तो क्या हो गया आपका, यहां से थीटा है भाई, ये थीटा है ना, ये अल्फा है, तो ये इधर तो क्या कंपोनेंट हो गया, you cos alpha, ठीक है। तो ये आपका इधर तो क्या हो जाएगा, you cos alpha, और इधर क्या हो जाएगा, you sine alpha, ठीक है। अब ग्रेविटेशन भी कहीं ना कहीं तो काम करेगा ना, तो नीचे की तरफ ग्रेविटेशन का एक कंपोनेंट तो यहाँ होता है और दूसरा कंपोनेंट यहाँ होता है। तो यहाँ पे जो होता है वो क्या होता है, माइनस जी, भाई यहाँ पे इधर क्योंकि एंगल थीटा है ना बीच में, यहाँ पे ऐसे एंगल थीटा हुआ करता है, अब भूलना मत तुम चीजें। तो यहाँ पे क्या हो जाता है, माइनस जी कोस थीटा, तो माइनस जी कोस थीटा, और यहाँ पे क्या हो जाएगा, माइनस जी साइन थीटा। ये सब बातें हमें पता चल गई। सबसे पहले देखो टाइम ऑफ फ्लाइट निकालते हैं। पहली चीज time of flight, time of flight का फॉर्मूला हमारे पास लिखा हुआ है जो हमने फाइंड आउट किया था, two u sine alpha upon g cos theta. Two u sine alpha, तो देखो t equals to two into u, initial velocity कितनी है, देखो टेन रूट टू लिख देते हैं, ये हुआ आपका टेन रूट टू। उसके बाद साइन अल्फा, अल्फा कितना है, 45 डिग्री है, तो sine 45, sine 45 degree upon Upon g cos theta. G की वैल्यू क्या है भाई, यहाँ पे जी कोस थीटा है तो जी की वैल्यू कितनी है, टेन होगी, तो यहाँ पे हमने लिया टेन और इंटू में कोस थीटा, तो कोस कितना 45 degree. Cos theta, cos theta है, देखो ध्यान रखना, कोस अल्फा नहीं है, थीटा ये है, ये है थीटा, अल्फा ऊपर वाला था, तो कोस 37, कोस 37, ठीक है। अब हमें आगे बस इसको सोल्व करना है, बस वही वैल्यूज रख दी हैं सारी की सारी। तो देखो two into ten root two और साथ में साइन फोर्टी फाइव, तो one upon root two into में वन अपॉन रूट टू और अपॉन, अपॉन में क्या करेंगे, देखो ten into cos thirty seven, ten into ten into cos thirty seven, thirty seven angle के सामने एक फेमस सा ट्राइंगल है जो आपको याद ही रहता है हमेशा। वैसे तो देखो ये चाहिए हमें, ये हमारा थर्टी सेवन है, थर्टी सेवन के सामने हमेशा थ्री हुआ करता है, ये, ये फोर हुआ करता है और ये फाइव हुआ करता है। आपको कोस चाहिए, कोस हो जाएगा फोर अपॉन फाइव, तो ये हमने लिखा फोर अपॉन फाइव, ठीक है। फोर अपॉन फाइव कैसे हुआ आपको पता है, फोर है आपका ये बेस और फाइव क्या है हाइपोटेनियस, तो बेस अपॉन हाइपोटेनियस है ना। तो ये आ जाएगा आपके पास। और फिर अब इसको और आगे सोल्व करते हैं, देखो टी इक्वल्स टू, अब तो क्या बचा है, रूट टू से रूट टू कैंसिल आउट कर दो, टेन इंटू टू ट्वेंटी, टेन से टेन भी कैंसिल आउट हो जाएगा ना, ये टेन से टेन कैंसिल आउट कर दो, क्या बच गया, फाइव ऊपर जाएगा और यहाँ भी टू से टू कर दो, फाइव अपॉन टू, ये आ गया five upon two equals to क्या आ जाएगा टू पॉइंट फाइव, क्या था ये टाइम था सेकेंड, है ना, तो ये हो गया two point five second, this is answer. Time of flight निकाल लिया, बहुत आसान है यार, देखो तुम कुछ नहीं किया हमने, फॉर्मूला में वैल्यूज रखी है, स्क्रीनशॉट लो फिर आगे निकालते हैं एच मैक्सिमम। सेकंड क्या है हमारे पास, एच मैक्सिमम, एच मैक्सिमम निकालना है, सारी वैल्यू फॉर्मूले में पुट करते हैं। देखो H maximum equals to U square, U कितना दिया है ten root two, ten root two का स्क्वायर, ठीक है। फिर उसके बाद है sine square alpha, sine alpha, alpha forty five, तो साइन फोर्टी फाइव का स्क्वायर, साइन फोर्टी फाइव डिग्री का क्या कर दो, स्क्वायर कर दो, ठीक है। उसके बाद अपॉन, अपॉन में क्या है टू जी कोस थीटा, तो टू इंटू जी, जी कितना है टेन, जी की वैल्यू टेन ले लेते हैं, two g cos theta, cos theta, theta कितना है थर्टी सेवन, तो फिर से ये आ जाएगा हमारे पास कोस थीटा, मतलब कोस कितना थर्टी सेवन। यहाँ तक कोई दिक्कत तो नहीं है। अब बस इसको आगे सोल्व करते जाना है और कुछ नहीं। देखो इसका स्क्वायर करोगे तो टेन रूट टू का टेन का स्क्वायर हंड्रेड, टू का स्क्वायर फोर, तो hundred into four four hundred है ना, ठीक है। तो यहाँ से एच इक्वल्स टू, जैसे टेन इंटू टेन लिखोगे तो एक टेन तो कैंसिल आउट हो ही जाएगा, चलो इसको बाद में करेंगे, यहाँ पे टेन था और यहाँ पे हमारा टू छोड़ देते हैं। तो इसको मैं एक बार तो लिख लेता हूँ टेन इंटू टेन और एक बार इसको लिख लेता हूँ फोर, भाई बात तो वही है ना। और इंटू में साइन, साइन फोर्टी फाइव क्या होता है, one upon root two, one upon root two का स्क्वायर करोगे तो वन अपॉन फोर, फोर नीचे आ जाएगा, वन अपॉन फोर नीचे आ जाएगा। और टू इंटू टेन ये यहाँ पहले से था, कोस थर्टी सेवन, ये देखो फिर से cos thirty seven, four upon five, तो ये हमने लिखा फोर और फाइव कहाँ जाएगा, फाइव चला जाएगा ऊपर, ठीक है। तो देखो ये चीज़ें हैं, आप देखो टेन से टेन कैंसिल आउट हो जाएगा यहाँ से, देखो ये टेन से टेन गया, फोर से फोर गया और टू से फाइव हो गया, ठीक है। फाइव फाइव ये कितना हो जाएगा, ट्वेंटी फाइव अपॉन फोर, तो एच इक्वल्स टू कितना आ जाएगा, ट्वेंटी फाइव अपॉन फोर। और इसको और आगे सोल्व करना चाहते हो तो फोर, आ, ये आ जाएगा six and point six and point two five, six point two five metre. This is answer of our question. ये हमारा एच मैक्सिमम होगा, ये हमारा क्या होगा, एच मैक्सिमम, हाइट मैक्सिमम आ चुकी है हमारे पास। बहुत आसान है यार, स्क्रीनशॉट लो। अब रेंज निकालेंगे। तीसरा आपको रेंज चाहिए, तो रेंज के लिए देखो इक्वेशन क्या लगाओगे, रेंज के लिए इक्वेशन क्या लगाओगे, S equals to U T plus half A T square, बताया था आपको। एस इक्वल्स टू, उसके लिए फॉर्मूला मत लगाओ, इक्वेशन लगाओ, डायरेक्ट कंसेप्ट देखो। हमें क्या चाहिए, इनिशियल वेलोसिटी किस डायरेक्शन में चाहिए बताओ। पहली बात तो रेंज हमेशा एक्स डायरेक्शन में निकलती है, तो स्टडी कौन सी डायरेक्शन को करना है, एक्स डायरेक्शन को। डिस्प्लेसमेंट इन एक्स डायरेक्शन, यहां लिख रहा हूं सारी बातें जो जो चाहिए। डिस्प्लेसमेंट इन एक्स डायरेक्शन कितना है भाई, displacement in x direction, x direction में डिस्प्लेसमेंट कितना, अरे वही तो निकालना है, आर है ना। और initial velocity in x direction, initial velocity in x direction u cos alpha, तो मतलब यू कितना है टेन रूट टू, और कोस और अल्फा कितना है, कोस अल्फा, अल्फा मतलब 45 डिग्री, 45 डिग्री। और क्या चाहिए, और चाहिए आपको टाइम। टाइम अभी अभी हमने फाइंड आउट किया था, कितना आया था अभी इसमें, आ, इसमें आया था five upon two, two point five I think, two, two point five second आया होगा, वही था। तो time equals to two point five second, और उसके बाद half A T square acceleration, acceleration कितना है, एक्सलेशन, एक्सलेशन है वो किसके लिए चाहिए, वाई के लिए चाहिए भाई, वाई के लिए, वाई के लिए एक्सले, क्योंकि कंसेप्ट से बात कर रहे हैं, फॉर्मूला नहीं है इस बार। तो कंसेप्ट है देखो इसके अंदर एक्सलेशन इन वाई डायरेक्शन देखो माइनस जी कोस थीटा, तो minus g minus ten, minus ten cos theta, theta इस बार थर्टी सेवन है तो कोस थर्टी सेवन डिग्री। और कुछ चाहिए क्या, टाइम, फिर टाइम तो है ही ना हमारे पास।
अब सोल्व करते हैं इसको, ठीक है, अब इसको सोल्व करते हैं। देखो तो यहाँ पे displacement in X R range हमें निकालनी है, R equals to initial velocity क्या हो गई, U ten root two cos forty five, cos forty five one upon root two, तो ten into one upon root two कितना आ जाएगा, टेन। तो सीधा लिखते हैं भाई, आपको क्या चाहिए, यू, तो you in Y direction आ गया ना टेन, सीधा टेन। क्यों आया, ten root two into one upon root two, cos forty five होता है, है ना, टेन। और टाइम कितना है, two point five into two point five plus half, half acceleration कितना है, acceleration ten cos thirty seven, cos thirty seven हो जाएगा थ्री अपॉन फाइव, तो टेन, ठीक है, तो प्ल-, अ, यहाँ पे minus ten into three upon five, three upon five कैसे आया, वही फेमस ट्राइंगल है, थर्टी सेवन के सामने वाला होता है थ्री, बाकी फोर एंड फाइव। तो साइन थीटा कैसे निकालोगे, तो, अ, यहाँ पे देखो थ्री है, वो क्या हो जाएगा आपके पास, परपेंडिकुलर अपॉन हाइपोटेनियस, है ना, तो ये आपका थ्री अपॉन फाइव। और अब इसके बाद यहाँ से देखो थोड़ा सा और आगे चलते हैं, तो टाइम, टाइम का स्क्वायर, ठीक है, ये एक्सलेशन हो गया और टाइम टू पॉइंट फाइव का स्क्वायर, इसको सोल्व कर लेंगे तो हमारा आंसर हमारे सामने होगा, है ना। देखो आर इक्वल्स टू ये हो जाएगा ट्वेंटी फाइव प्लस, ठीक है, प्लस तो ये माइनस बाहर आएगा, ये इसको मल्टीप्लाई करोगे तो देखो फाइव को करोगे तो two, two into three six, six into, six upon two, six upon two हो जाएगा थ्री, तो माइनस थ्री, और फिर इंटू में टू पॉइंट फाइव का स्क्वायर करोगे तो कितना हो जाएगा सिक्स पॉइंट टू फाइव, है ना, three into six point two five, six point two five, इसको मल्टीप्लाई करोगे तो थ्री, सिक्स इंटू थ्री करोगे तो एटीन, है ना। तो यहाँ से जो आर निकल के आएगा वो आ जाएगा देखो twenty five minus three point six point two five, तो यहाँ से ये आपका अबाउट इक्वल आएगा सिक्स पॉइंट टू फाइव के, सिक्स पॉइंट टू फाइव लगभग सिक्स पॉइंट टू फाइव के इक्वल आएगा, है ना, एग्जैक्टली भी हो सकता है, एक बार आप चेक कर लेना। ये आपका आंसर है। रेंज निकाल ली हमने भाई, कहाँ जाके यहाँ से कहाँ गिरा, मतलब ये निकाल लिया हमने, ये रेंज आर निकाल लिया हमने, समझ पा रहे हो ना, एक्स डायरेक्शन में। तो इस क्वेश्चन के लिए तीनों चीजें हमने सोल्व करी, दो में आपको फॉर्मूले की जरूरत पड़ी, तीसरे में फॉर्मूला नहीं चाहिए, कंसेप्ट याद होता है कर लो, कोई बात नहीं, नहीं याद होता जरूरत नहीं है, ठीक है, स्क्रीनशॉट लो। अब एक क्वेश्चन आपके लिए होमवर्क है, देखो क्या करना है आपको। यहाँ पे मैं थोड़ा सा चेंजमेंट कर रहा हूँ, if the projectile is projected by, तो यहाँ पे मैं कर रहा हूँ ten metre per second on an inclined angle forty five degree. इस 45 डिग्री को मैं कर रहा हूँ 53, इसको मैं कर रहा हूँ 53, मतलब कि जो अल्फा की वैल्यू होगी वो क्या होगी, अल्फा की वैल्यू है वो क्या हो जाएगी 53, और ये 37 है, चलो ये 37 है, है ना। तो ये आपके पास थीटा की वैल्यू जो 37 है वो एज इट इज़ बनी रहेगी। ये क्या है आपका, ये है एच डब्ल्यू, ये होमवर्क है। सेम वही चीज़ें हैं, अभी अभी इस क्वेश्चन को हमने सोल्व किया था, बस दो चेंजमेंट इसमें हमने किए हैं। क्या निकालना है आपको इसमें, टाइम ऑफ फ्लाइट, फिर आपको इसमें निकालना है हाइट मैक्सिमम, मैक्सिमम हाइट, इन दोनों में वाई डायरेक्शन को स्टडी करना या फिर सीधा फॉर्मूला लगा देना, ठीक है। और उसके बाद कंसेप्ट पे कौन सी चीज़ आती है, रेंज, ओके। तो फिर रेंज है यानी आर, उसको भी आपको फाइंड आउट करना है, और उसके लिए S equals to U T plus half A T square अभी बताया है, S equals to U T plus half A T square, उसका यूज करना है ना। और, अ, जो इनिशियल वेलोसिटी लो, जो डिस्प्लेसमेंट लो, टाइम लो, टाइम तो है ना यहाँ से आ जाएगा, तो वो सारी चीज़ें यूज करना कौन सी डायरेक्शन की, एक्स डायरेक्शन की, क्योंकि रेंज हमेशा एक्स डायरेक्शन में होती है। तो ये आपका एच डब्ल्यू है, ठीक है। स्क्रीनशॉट ले लो, इस सोल्व करके इसका आंसर आपको नीचे कमेंट करना है। आप देखो आपके पास एक क्वेश्चन है, फाइंड द रिलेशन, आप इसको क्वेश्चन कह लो चाहे कंसेप्ट कह लो, है ना। Find the relation between alpha and theta, alpha and theta if projectile hits the incline plane, अगर प्रोजेक्टाइल हिट करता है Inclined Plane को, कब, परपेंडिकुलरली। देखो सिचुएशन को ड्रा करते हैं भाई, हमारे पास ये है हमारा एक Inclined Plane, और इसके ऊपर अगर यहाँ से हमारा प्रोजेक्टाइल जाता है और उसको परपेंडिकुलरली हिट करता है, यहाँ से ऐसे जाए और यहाँ से बिल्कुल ऐसे सीधा हिट करे, कितने डिग्री पे, 90 डिग्री पे। कितने डिग्री पे हिट करे, 90 डिग्री पे। यहाँ से प्रोजेक्टाइल गया तो भाई इसके दो कंपोनेंट, पहला तो यहाँ पे ऊपर की तरफ, अब ऊपर की तरफ बिल्कुल सीधा तो होगा नहीं क्योंकि प्लेन पे है, तो ऐसे होगा, तो ये हमारा एक कंपोनेंट, ये हमारा एंगल अल्फा और दूसरा एंगल हमारा थीटा, दूसरा एंगल हमारा थीटा, तो एक कंपोनेंट इसका ये होगा, ठीक है, और एक कंपोनेंट ये होगा। ये वाला कंपोनेंट क्या होगा, अगर ये u वेलोसिटी से गया तो इसका क्या होगा, u कोस अल्फा, और ये वाला क्या होगा, u साइन अल्फा, भाई यही तो होगा। अच्छा, एक्सेलरेशन के भी दो, दो कंपोनेंट होते हैं। अच्छा, परपेंडिकुलर, बिल्कुल परपेंडिकुलर एक्सेलरेशन होगा तो वहाँ पे भी दो कंपोनेंट होंगे। कैसे, तो जैसे यहाँ पे बिल्कुल इसके नीचे वाली अपोजिट साइड में है ना, तो इसके नीचे की तरफ ये होगा एक्सेलरेशन, बिल्कुल परपेंडिकुलर होगा ना भाई, एक्सेलरेशन ऐसे लग रहा होगा तो उसका एक कंपोनेंट ऐसे नीचे की तरफ और दूसरा इधर, तो एक कंपोनेंट तो ये होगा, ठीक है, और एक कंपोनेंट उसका इधर होगा। अब ये बात समझने वाली है, ध्यान से देखना। देखो अब कंपोनेंट कहाँ की तरफ है, नीचे, नीचे की तरफ है, तो क्या लिखोगे, माइनस जी। अब यहाँ पे थीटा एंगल होता है, आपको पता है, अगर ये जी है तो यहाँ पे एंगल थीटा होता है, क्योंकि यहाँ पे एंगल थीटा है इसलिए नीचे की तरफ यहाँ एंगल थीटा ही होना है, ठीक है, इसीलिए ये इधर क्या आ जाएगा, जी कोस थीटा, कई बार बताया, जी कोस थीटा, और ये क्या आ जाएगा, माइनस जी साइन थीटा, ये थीटा है ना इसलिए थीटा लगाया, वहाँ अल्फा था इसलिए अल्फा लगाया था। इतनी बात क्लियर है, ये बात तो हम पढ़ के आ चुके हैं कई बार। अब इसकी फाइनल वेलोसिटी एक्स डायरेक्शन में क्या होगी ये बता दो बस। देखो यहाँ से ये गया यू वेलोसिटी से, इसकी इनिशियल वेलोसिटी क्या है, u cos alpha, x direction में तो यही है भाई, यही तो है एक्स डायरेक्शन, ये एक्स और ये वाई। एक्स डायरेक्शन में इसकी इनिशियल वेलोसिटी क्या है, यू कोस अल्फा। फाइनल क्या होगी, क्या ये बदलेगी? Inclined Plane पे तो वेलोसिटी बदलेगी, तो इसका मतलब final velocity zero. Final velocity क्या हो जाएगी, जीरो हो जाएगी। बिल्कुल परपेंडिकुलरली जा रहा है ऐसे ऐसे, बिल्कुल परपेंडिकुलरली, इसके बिल्कुल परपेंडिकुलरली जा रहा है ये ऐसे, है ना, तो उसकी बात हो रही है। और हमें रिलेशन निकालना है अल्फा और थीटा के बीच। तो फाइनल पोजीशन के ऊपर ऐसा हम कह सकते हैं कि जो फाइनल पोजीशन होगी, फाइनल पोजीशन होगी उस पर जो वेलोसिटी इन एक्स डायरेक्शन होगी वो जीरो हो चुकी होगी। वेलोसिटी इन एक्स डायरेक्शन होगी वो जीरो हो चुकी होगी। अच्छा, इनिशियल वेलोसिटी तो आप जानते हैं, initial velocity, initial velocity x direction में कितनी है, ये है u cos alpha, u cos alpha, ये म्यू नहीं है यू है, मैं यू को ऐसे लिखता हूँ, है ना, तो यू कोस अल्फा। अच्छा, साथ में आपको क्या चाहिए, आपको चाहिएगा एक्सेलरेशन, तो एक्सेलरेशन इन एक्स डायरेक्शन, बताओ जरा एक्सेलरेशन इन एक्स डायरेक्शन क्या है भाई, एक्स इधर है तो इसके अपोजिट में है ना acceleration, minus g sine theta, तो ये हो जाएगा हमारा माइनस जी साइन थीटा। अब हम फर्स्ट इक्वेशन का यूज करेंगे, तो देखो ये हमारे पास क्या होता है, v equals to u plus a t. अब देखो velocity, final velocity in x direction, final velocity in x direction zero, तो ये हमने लिखा जीरो, ठीक है। फिर यहाँ पे u, u देखो है u cos alpha, तो प्लस u cos alpha, और साथ में देखो u plus एटी है ना, u plus एटी, तो u हमने लिख दिया, ये u है हमारा जीरो इक्वल्स टू होगा ना, sorry zero equals to u cos alpha, और फिर है एटी, एक्सेलरेशन कितना है देखो, एक्सेलरेशन ये रहा माइनस जी साइन थीटा, तो ये हमने लिखा, अब यहाँ माइनस आ जाएगा g sine theta upon, upon तो कुछ नहीं, जी साइन थीटा, लेकिन साथ में कुछ एक चीज़ और आएगी, देखो इसको मैं नीचे लिख रहा हूँ यहाँ minus g साइन थीटा, साथ में एक चीज़ और आएगी, क्या, टी, टाइम। टाइम तो ये है, ये रहेगा, ये बदलने वाला थोड़ी है, है ना भाई। यू वेलोसिटी से फेंका है तो यहाँ पे ये इसी के लिए तो टाइम निकाला हुआ है, two u sine alpha upon g cos theta. तो ये हमने लिखा two u, two u sine alpha upon, upon क्या है, g cos theta, g cos theta, ठीक है। आप देखो इसके आगे करते हैं इसको, बेसिकली जी से जी कैंसिल आउट, जो कैंसिल आउट हो रहा है उसको लिख रहा हूँ, है ना। ये जी से जी कैंसिल आउट हो गया, ठीक है। Sine theta upon cos theta, इस पूरी टर्म को उधर लेके जाते हैं, ठीक है। देखो यहाँ पे एक लाइन बनाई मैंने, ठीक है, इसके आगे इधर कर रहे हैं। देखो you cos alpha इधर ही है, इसको उधर ले आते हैं तो देखो ये हो जाएगा हमारे पास u cos alpha equals to क्या है, देखो sine theta u sine alpha, तो ये हो जाएगा टू you sine theta और साइन अल्फा अपॉन, अपॉन देखो क्या है, साइन थीटा ये है, साइन थीटा तो ऊपर रह गया मैंने लिख दिया, और अपॉन में कोस थीटा है, तो इसको हम लिख देते हैं कोस थीटा। इधर कोस अल्फा है, एक बात बताओ, यहाँ से अगर मैं कोस अल्फा के नीचे साइन अल्फा ले जाऊँ, ये साइन अल्फा को मैं यहाँ से उठा के और इसके नीचे ले आऊँ तो क्या हो जाएगा, देखो यू से यू तो कट कैंसिल आउट, इसमें दिक्कत नहीं है ना। तो यहाँ पे क्या बचेगा, ये देखो sine cos upon sine cot हो जाएगा, तो ये हो जाएगा कोट अल्फा, कोट अल्फा, तो उधर से साइन खत्म भाई, साइन इसके नीचे ले आए, और sine theta upon cos theta होता है टेन थीटा, और टू यहाँ पे बचा हुआ है, तो two tan theta, two tan theta, ये हमारा रिलेशन है अल्फा और थीटा के बीच। बहुत बढ़िया, ये हमारा रिलेशन है, दिस इज आंसर। अब ये कंसेप्ट पे क्वेश्चन आते हैं इसलिए इस, आपको ये बताया है, है ना। देखो find the relation between alpha and theta, तो ये आपको फाइंड आउट करके बता दिया है, कुछ खास नहीं किया हमने, ये तो पूरा आपको पता ही है इस बारे में। तो फाइनल वेलोसिटी इसकी जीरो होगी, ठीक है, क्योंकि ये जाकर के स्टॉप हो जाएगा बेसिकली। और u x equals to u cos alpha, v equals to u t, ये तो आप जानते हो यार, u plus eighty first equation of motion ninth से पढ़ते आ रहे हो, ठीक है। और बस बाकी तो सब कॉमन ही है, ठीक है। आई होप आपको यहाँ तक तो दिख रहा होगा एटलीस्ट, ठीक। तो स्क्रीनशॉट लो। सेकेंड सिचुएशन आती है अपवर्ड्स टू डाउनवर्ड्स। फाइनली हम फेंक रहे थे पहले डाउनवर्ड्स टू अपवर्ड्स, अब प्लेन को पलट देंगे, ठीक है। अब हमारा प्लेन कुछ ऐसे होगा, कुछ ऐसे नज़र आएगा। अब ये हमारा प्लेन नज़र आएगा और हम ऊपर से नीचे की तरफ, थोड़ा नीचे बनाएंगे यार इसको, तो ऐसा हमारा प्लेन नजर आएगा अब, Inclined Plane, ठीक है। और ये जो Inclined Plane है इसका ये एंगल हो जाएगा थीटा, ठीक है। अब हम फेंकेंगे कहाँ से, यहाँ से, ऊपर से, अपवर्ड से, कहाँ की तरफ, नीचे की तरफ, ऐसे फेंकेंगे, ठीक है। ऊपर से कहाँ की तरफ फेंकेंगे, नीचे की तरफ फेंकेंगे। किस वेलोसिटी से फेंकेंगे, you velocity से फेंकेंगे। अच्छा, दो कंपोनेंट होंगे, वेलोसिटी is a vector quantity, एक अपवर्ड, भाई एक तो परपेंडिकुलर एक सीधा। तो अच्छा, तो यहाँ पे एक कंपोनेंट तो इस तरफ होगा, एक कंपोनेंट तो इस तरफ होगा, और एक कंपोनेंट इसके जस्ट परपेंडिकुलर होगा। तो इसका एक कंपोनेंट ये होगा जस्ट परपेंडिकुलर, और ये you velocity से अगर जा रहा था, और अगर ऐसे ये जा रहा था, ऐसे थोड़ा सा इधर भेजते हैं, तो अगर ये ऐसे जा रहा था तो यहाँ पे एंगल कौन सा था, अल्फा। भाई वही सारी चीज़ें हैं, ध्यान से समझ लो। ये एक्स डायरेक्शन है, आप देख के समझ पा रहे होंगे ये कौन सी डायरेक्शन है, ये कौन सी डायरेक्शन है, ये एक्स डायरेक्शन है। आप चाहो तो थीटा इसको घुमा दो, नीचे ले आओ, घुमाएँगे रुको, है ना। तो यहाँ ऊपर की तरफ कौन सी डायरेक्शन है, वाई डायरेक्शन है। तो इसका एक कंपोनेंट, you का एक कंपोनेंट क्या होगा, थीटा इधर है, मतलब अल्फा इधर है, तो क्या हो जाएगा, देखो u cos alpha, u cos alpha. अच्छा, ऊपर की तरफ इसका एक कंपोनेंट हो जाएगा क्या, u sine alpha. I hope यहाँ तक आपको कोई दिक्कत नहीं होनी चाहिए। भाई ये वेलोसिटी के दो कंपोनेंट, एक एक्स एक्सिस में, एक वाई एक्सिस में, तो ये हो गया you cos alpha, you, ये हो गया you sine alpha. बात आती है ग्रेविटेशन, जैसे उसमें ग्रेविटेशन के दो, दो थे आपके पास, वैसे ही इसके, इसके अंदर भी दो कंपोनेंट होंगे। तो ग्रेविटेशन कहाँ की तरफ काम कर रहा होगा, कुछ ऐसे कर रहा होगा नीचे, ऐसे यहाँ से कुछ ऐसे नीचे की तरफ ग्रेविटेशन काम कर रहा होगा। तो इसके भी दो कंपोनेंट होंगे, एक तो कहाँ, एक तो बिल्कुल एज it is यहाँ पे देखो ये है ये सिचुएशन, तो इस बार एक तो यहाँ पे होगा कुछ ऐसे, मतलब बिल्कुल इसके अपोजिट, ये वाई डायरेक्शन है तो इसके अपोजिट, और एक इस बार इधर होगा। समझे बात? इस बार ग्रेविटेशन कहाँ की तरफ होगा, इधर, इधर उल्टा नहीं होगा इस बार, एक्स एक्सिस की डायरेक्शन के अंदर ही ग्रेविटेशन काम करेगा। भाई कोई ऑब्जेक्ट ऐसे जा रहा है, हमारा प्लेन इंक्लाइंड है, समझो आप, हमारा ऑब्जेक्ट कहाँ जा रहा है, ऐ-, ऐसे जा रहा है नीचे की तरफ, तो ग्रेविटेशन भी कहाँ काम कर रहा है, उसी की डायरेक्शन में काम कर रहा है। समझ पा रहे हो ना? मतलब ये हमारा हॉरिजॉन्टल है, पर एक्चुअल में तो हमारा हॉरिजॉन्टल ये है, समझो बात को भाई, ये हमारा हॉरिजॉन्टल है, लेकिन एक्चुअल में तो हमारा हॉरिजॉन्टल अब ये हो ना, ये हुआ ना, कैसे? क्योंकि Inclined Plane है हमारा, ये देखो ये, ये है, तो ऑब्जेक्ट हमारा ऐसे जा रहा है, ऐसे जा रहा है, मतलब किसकी तरफ जा रहा है, नीचे ग्रेविटी की तरफ जा रहा है, ग्रेविटी की तरफ, तो उसी डायरेक्शन में हमारा जो एक्सेलरेशन है वो भी काम करेगा। ठीक है, तो यहाँ से आप ये समझ के चलो, ये तो क्या था, you cos alpha, तो एक्सेलरेशन के भी जो दो कंपोनेंट होंगे, वो इसी डायरेक्शन में होंगे ना। एक तो बिल्कुल इसके अपोजिट डायरेक्शन में होगा, ठीक है, किस क्या बोलोगे उसको, minus g cos theta, minus g cos theta. भाई एंगल तो थीटा वही रहेगा ना भाई, अगर ये कंपोनेंट है तो एक ये कंपोनेंट और एक ये कंपोनेंट, समझ पा रहे हो ना, एक इसके परपेंडिकुलर एक ये कंपोनेंट, तो थीटा तो यही है ना। तो जिधर थीटा है, जिधर थीटा है उसी की तरफ कोस थीटा आता है। तो इसका जो ये कंपोनेंट है वो तो ये है, और ये जो कंपोनेंट है वो यहाँ पे, अब मैं बता दूंगा आपको कौन सा है, ठीक है। इसको मैं दोबारा से बना दूंगा, उसमें आप टेंशन मत लो, है ना। देखो ये हमने बना दिया, तो यहाँ से एक कंपोनेंट तो इसका किसका है, अल्फा वाला है, मतलब यू वाला है, और दूसरा किस, किसका होगा, ग्रेविटेशन का। तो ग्रेविटेशन वाला जो कंपोनेंट इस इस यहाँ पे लिख रहा हूँ इसको, जो ग्रेविटेशन वाला कंपोनेंट होगा इसी के ऊपर देखो एक ये होगा ग्रेविटेशन वाला, है ना, एक इधर है एक ये है, तो ये क्या होगा इस बार पॉजिटिव होगा, पॉजिटिव जी साइन थीटा, क्या होगा जी साइन थीटा। और इस बार ग्रेविटेशन अपोजिट डायरेक्शन में काम नहीं कर रहा है, एक्स एक्सिस की डायरेक्शन में काम कर रहा है, तो इसी वजह से ये पॉजिटिव आएगा, नेगेटिव नहीं आएगा। यहाँ पे तो नेगेटिव आएगा वाई के लिए। तो, तो मैं इसको थीटा एंगल घुमा दूं, रोटेट कर दूं, rotating, rotating angle theta, theta angle rotate कर रहा हूं इसको मैं, है ना, थीटा एंगल रोटेट कर रहा हूं। अभी इसको मतलब टेढ़े से सीधा कर देते हैं, ये आपकी हो जाएगी एक्स एक्सिस, ठीक। अब एक्स एक्सिस की तरफ एक कंपोनेंट है, ये एक्स एक्सिस हो गई ना, ऊपर की तरफ वाई एक्सिस आपने फेंका ऐसे, आपने ऐसे फेंका और ये ऐसे आके गिरा, ठीक है, आपने ऐसे फेंका और ऐसे आके गिरा, तो थोड़ा सा इसको टेढ़ा फेंकते हैं तभी ऊपर वाई डायरेक्शन को हम दिखा पाएंगे। तो ऊपर की तरफ हमारा वाई डायरेक्शन है, ये हमारी वाई डायरेक्शन है, ये रही, ठीक है, ये वाई डायरेक्शन है। यहाँ पे जो एंगल है हमारा वो अल्फा है और इसको you velocity से हम फेंक रहे हैं, तो हमारा जो एक कंपोनेंट है वेलोसिटी का वो यहाँ पे है you cos alpha, और एक कंपोनेंट है वो कहाँ पे है, you sine alpha. वही तो लिखा you cos alpha और you sine alpha, यहाँ तक कोई दिक्कत नहीं होनी चाहिए। इसके बाद ग्रेविटेशन के हमारे दो कंपोनेंट हैं, एक तो बिल्कुल डाउनवर्ड्स है, एक तो बिल्कुल डाउनवर्ड्स है जो कि है माइनस जी कोस थीटा, और ग्रेविटेशन का एक और कंपोनेंट है जो इसी तरफ में है और वो क्या है, जी साइन थीटा, ठीक है, पॉजिटिव में, समझ पा रहे हो, जी साइन थीटा। तो ये ग्रेविटेशन के दो कंपोनेंट हो गए, ठीक है, एक ये हो गया और एक ये हो गया, ठीक है, I hope आप समझ पा रहे हो। और इसको हमने किस वेलोसिटी से फेंका था, you velocity से फेंका था। तो सारी चीज़ें देखो आपको नज़र आ रही होंगी। और थीटा गायब हो गया क्योंकि थीटा डिग्री हमने देखो ये ऐसे था हमारा प्लेन, इसको ऐसे कर दिया हमने, ये ऐसे था इसको ऐसे कर दिया, सीधा कर दिया, है ना। स्क्रीनशॉट लो। पहली चीज़, अगर इसके लिए मुझे टाइम ऑफ फ्लाइट निकालना हो, अगर इसके लिए मुझे टाइम ऑफ फ्लाइट निकालना हो क्या आएगा? सेम जो लिखा हुआ है आपके सामने वही आएगा, चाहे निकाल के देख लेना, ठीक है। Two u sine alpha upon g cos theta, ठीक है, क्योंकि कुछ बदला ही नहीं यार, वाई पे डिपेंड करता है। टाइम पीरियड जब हम निकालते हैं तो ये टाइम पीरियड किस पे डिपेंड करता है, याद करो किस पे डिपेंड करता है, वाई डायरेक्शन पे। क्या वाई डायरेक्शन के अंदर वेलोसिटी बदली, यू वाई की वैल्यू बदली? अरे वही तो है you sine theta, यही पहले हुआ करती थी। क्या वाई डायरेक्शन में एक्सलेशन बदला? क्या वाई डायरेक्शन में एक्सलेशन बदला? वही तो एक्सलेशन है यार, माइनस जी कोस थीटा। तो क्या टाइम बदलेगा भाई? S equals to U T plus half A T square तो लगाओगे, S equals to U T plus half A T square तो लगाओगे। तो अगर आप S equals to U T, भाई इनिशियल वेलोसिटी वही है, टाइम आपको निकालना है हाफ, और एक्सलेशन वही है और टाइम आपको निकालना है, तो डिस्प्लेसमेंट जो है वो भी नहीं बदला, ठीक है, डिस्प्लेसमेंट भी नहीं बदला, वो भी जीरो होने वाला है उसके बाद। तो इसका मतलब कुछ भी नहीं बदला। तो ऐसी सिचुएशन के अंदर टाइम है वो सेम रहेगा, टाइम ऑफ फ्लाइट हो गया आपका, ठीक है। दूसरी चीज़ अगर आपको निकालना हो, दूसरा क्या होता है हमारे पास, मैक्सिमम हाइट। अगर आपको निकालना है एच मैक्स, क्या ये वाई डायरेक्शन पे डिपेंड करता है? इसको भी वाई डायरेक्शन से फाइंड आउट किया था हमने, याद है आपको? तो इसका मतलब वाई डायरेक्शन में ना तो वेलोसिटी बदली ना एक्सेलेरेशन बदला, तो फिर क्या ये भी बदलेगा? नहीं। तो दोनों यही फॉर्मूले रहेंगे एज इट इज। जब आप डाउनवर्ड्स टू अपवर्ड्स जा रहे थे, चाहे आप अपवर्ड्स टू डाउनवर्ड्स जा रहे हो, दोनों ये टाइम अब रेंज बदल जाएगी क्योंकि वो कंसेप्ट पे बेस है। मैंने कहा था याद करने की जरूरत नहीं है। उसमें भी एक छोटा सा चेंजमेंट आएगा। उसमें जब आपने निकाला था तो वहाँ था अल्फा प्लस थीटा, अब आ जाएगा अल्फा माइनस थीटा, बस इतना सा चेंजमेंट आएगा, ठीक है। इसको स्क्रीनशॉट ले लो। अब निकालनी है हमें रेंज, ओके, अब हमें निकालनी है रेंज, मतलब आर। रेंज क्या होती है सर? ये तीसरे नंबर की चीज़ होगी, सी दे रहा हूँ इसको, है ना, दो तो निकाल चुके हैं, सेम है। अच्छा, यहाँ से लेकर के, मतलब यहाँ से लेकर के इस पॉइंट से और इस पॉइंट तक एक्स एक्सिस में जितना गया उसको हम रेंज बोलते हैं। यही तो है हमारा आर, यही है यहाँ से लेकर के और यहाँ तक, ठीक है, यही हमारा आर है। ये हमें फाइंड आउट करना है। कैसे करेंगे? पर रेंज के लिए तो एक्स डायरेक्शन को स्टडी करना पड़ेगा और कोई दूसरा रास्ता है ही नहीं। तो एक्स डायरेक्शन को स्टडी करते हैं। देखो एक्स डायरेक्शन, जो जो मैं पूछूं बस आप बता दो। आपको फॉर्मूला लगेगा S equals to U T plus half A T square. ये वो नहीं रह सकती है, वो प्लस माइनस का डिफरेंस आएगा, क्योंकि पहले जो ग्रेविटेशन था उसमें माइनस था एक्स डायरेक्शन में, पर अब नहीं है। पहले ग्रेविटेशन याद है ऐसे हुआ करता था इस तरफ, लेकिन अब इस बार दूसरी तरफ है।
तो यहाँ से जो जो मैं पूछूं देखो बताते जाओ बस आप। डिस्प्लेसमेंट कितना है, displacement in x direction R है, ये तो निकालना है सर, ठीक है। इनिशियल वेलोसिटी बता दो एक्स डायरेक्शन में कितनी है, initial velocity in x direction, देखो यही है u cos alpha, u cos alpha. अच्छा उसके बाद टाइम कितना है, टाइम तो वही रहेगा, वो तो बदलेगा नहीं। अच्छा उसके बाद एक्सलेशन हो ही गया, एक्सलेशन देखो acceleration in x direction main तो यही है, माइनस जी नहीं plus g cos theta, g sine theta, g sine theta, ये सब कुछ है, बस इसकी वैल्यू रख दो आपका काम हो जाएगा। देखो एस क्या है आर, तो आर इक्वल्स टू यू क्या है u cos alpha, u cos alpha, time क्या है two u sine alpha, two u sine alpha upon, upon g cos theta, g cos theta, और फिर क्या है देखो प्लस हाफ ए टी स्क्वायर, तो ये हमने लगाया प्लस और यहाँ पे हमने लिखा हाफ, एक्सलेशन बताओ कितना है g sine theta, g sine theta, और फिर उसके बाद टाइम का आपको क्या करना है स्क्वायर करना है, टाइम का स्क्वायर करना है, उसका स्क्वायर करना है, तो सीधा स्क्वायर करके लिख दूँ, टू का स्क्वायर करो फोर, और यू का स्क्वायर करो यू स्क्वायर, साइन का स्क्वायर करो sine square alpha, sine square alpha upon g का स्क्वायर करो जी स्क्वायर, कोस थीटा का स्क्वायर करो कोस स्क्वायर थीटा, इसमें कोई दिक्कत तो नहीं है। अब देखो जो कटता है काट दो। देखो यहाँ तक आपको चीज़ें समझ आई होंगी। इसमें देखो उसके बाद हमने क्या किया, सिंपली वैल्यूज को रख के, और उसके बाद देखो जी है उससे जी कैंसिल आउट हो गया इसका स्क्वायर, और जो टू है उससे यहाँ पे फोर से कैंसिल आउट किया तो टू कैंसिल आउट हुआ। इसका एलसीएम ले लेते हैं। देखो यहाँ से देखो यहाँ पे क्या है, यहाँ पे जी कोस स्क्वायर थीटा है नीचे, और ऊपर यहाँ पे क्या है देखो जी कोस थीटा है, ऐसा ही है ना। यहाँ पे जी कोस थीटा, ये g square g cos square theta है, तो g cos square theta LCM आ जाएगा। तो ये हमने लिखा जी कोस स्क्वायर थीटा, ठीक है। अच्छा यहाँ से देखो क्या बचेगा, you cos alpha जो है वो तो आएगा ही ऊपर। देखो ऊपर क्या है, u cos alpha, u cos alpha, फिर उसके बाद टू you sine alpha, ठीक है, टू को पहले रख देता हूँ, और फिर क्या है you sine alpha, और साथ में देखो यहाँ से यू जी कोस थीटा और जाएगा, क्योंकि देखो जी तो है लेकिन कोस थीटा की कमी है, तो एक कोस थीटा और जाएगा, तो ये लिखा यहाँ से कोस थीटा, ठीक है। अब देखो यहाँ इधर क्या आ जाएगा, देखो यहाँ पे तो पूरा है जी कोस स्क्वायर थीटा, तो जो है उसको लिख दो साइन थीटा और u square sine square alpha, sine theta plus sine theta, ठीक है, और उसके बाद u square sine square alpha, है ना, u square sine square alpha, तो ये हमने लिखा u square sine square alpha.
यहाँ से जो बाहर आ सकता है वो क्या आ सकता है, देखो जरा, यहाँ से जो बाहर आ सकता है वो आ सकता है, इसको देखो मिटा दूँ, ये आपको पता है, वैसे ध्यान रखना है, है ना। ये क्या था, यहाँ लिखा हुआ है इसका ग्रेविटेशन के लिए जी कोस थीटा। देखो यू बाहर आ जाएगा, यू यहाँ से यू आ जाएगा, फिर ऊपर इधर देखो साइन अल्फा भी बाहर आ सकता है और साइन अल्फा बाहर आ सकता है। उसके बाद देखो इसको सोल्व करोगे तो देखो ये वैल्यू किसके बराबर आई है, आर के बराबर। तो आर के बराबर देखो जो वहाँ पे हमारे पास आया था वैल्यू तो वही आएगी, क्या आएगी देखो two u square sine alpha और कोस, यहाँ पे देखो क्या बचेगा, यहाँ पे बचेगा अल्फा माइनस थीटा, वहाँ पे अल्फा प्लस थीटा था। अब बस ये डिफरेंस आ जाएगा, यहाँ पे अल्फा माइनस थीटा बचेगा, जो फॉर्मूला यहाँ पे बनेगा कोस ए माइनस बी का बनेगा, ठीक है, वहाँ पे कोस ए प्लस बी का फॉर्मूला बना था, ठीक है, बस ये डिफरेंस होगा। और अपोन में क्या हो जाएगा देखो, अपोन में हो जाएगा, अपोन में यहाँ पे जी कोस स्क्वायर थीटा। ये बात आपको I hope समझ आ रही होगी। देखो हमने कॉमन क्या लिया, two u square sine alpha, two u square, देखो यहाँ से एक यू ये भी तो है, तो इसको कर देते हैं यू स्क्वायर, ठीक है, तो इसको क्या लिखते हैं, two u square, two u square cos alpha, cos alpha. तो यहाँ से two u square sine alpha बाहर आ गया, ठीक है, इसमें से आया होगा तो यहाँ पे क्या बचा होगा, केवल यहाँ पे बचा होगा कोस अल्फा और कोस थीटा। यहाँ से बाहर आया होगा तो क्या बचा होगा, यहाँ पे साइन थीटा और साइन अल्फा, ये तो बचा होगा ना। देखो यहाँ पे एक टू भी बचा था आई थिंक, देखो यहाँ पे टू बचा हुआ था, तो यहाँ पे इस टू को भी हमें राइट डाउन करना होगा, two u square, two u square, समझ गए। तो ये बाहर आया होगा तो अंदर यहाँ पे क्या बचा, देखो इधर क्या बचा, कोस अल्फा कोस थीटा, वहां क्या बचा, प्लस साइन अल्फा और साइन थीटा। तो ये फॉर्मूला हो गया किसका, कोस ए माइनस बी का, ठीक है, कोस ए माइनस बी, तो क्या आ जाएगा, कोस अल्फा माइनस थीटा। तो वहां पे जब रेंज आपने निकाली थी तो आपको याद होगा डेफिनेटली कि वहां पे हमने देखा था यहाँ अल्फा प्लस थीटा आया था, ऐसे अल्फा प्लस थीटा, लेकिन यहाँ पे क्या आया है, अल्फा माइनस थीटा आया है। बस यही डिफरेंस है और यही आंसर है रेंज के लिए। बस कंसेप्ट याद रखना है, फॉर्मूला याद रखना ही नहीं हमें, ठीक है, लेकिन फिर भी ज़रूरी था। स्क्रीनशॉट ले लो, क्वेश्चन करते हैं फिर। क्वेश्चन है देखो क्या करेंगे, एक हम लेंगे प्लेन हमारा, ठीक है, तो ये हमारा एक प्लेन है, ठीक है, और थीटा एंगल पे इसको हम घुमा दें या वैसे ही रख लेते हैं। चलो ये हमारा जो एंगल है वो थीटा है और थीटा की वैल्यू क्वेश्चन में गिवन है, चलो यहाँ पे लिख देता हूँ, थीटा गिवन है क्वेश्चन में 37 डिग्री और अल्फा गिवन है क्वेश्चन में 53 डिग्री, और आ, उसके बाद हमें और क्या चाहिएगा, वेलोसिटी चाहिएगी। तो इनिशियल वेलोसिटी गिवन है टेन मीटर पर सेकेंड। ये वही वैल्यूज हैं जो मैंने आपको न्यूमेरिकल में घर करने के लिए दी है होमवर्क में, एस डब्ल्यू में, है ना। तो देखो वही सेम वैल्यू यहाँ पे है। और ये वैल्यू क्यों लेते हैं, क्योंकि यार थर्टी सेवन वाला फेमस ट्रायंगल है, फिफ्टी थ्री वाला भी वही ट्रायंगल है, है ना। और आ, फिर टेन है इनका, इसका कॉम्बिनेशन बढ़िया बन रहा है इसके साथ, है ना। देखो ये कितना हो गया थर्टी सेवन डिग्री, और यहाँ पे कुछ इस तरह से ये ऑब्जेक्ट आया और नीचे की तरफ गया, कितने वेलोसिटी से गया और ये एंगल कितना बनाया इसने जब ये गया। देखो ये एंगल है, ये एंगल इसने बनाया जब ये गिर रहा था, तो जो एंगल बनाया अल्फा वो कितना बनाया फिफ्टी थ्री डिग्री। तो इसके डेफिनेट सी बात है दो कंपोनेंट होंगे, तो एक कंपोनेंट तो इधर होगा, एक कंपोनेंट तो इधर होगा और एक कंपोनेंट इधर होगा। तो इधर वाला कंपोनेंट क्या होता है, you cos alpha, ठीक है। तो यू कितना है, यू हमारा है टेन, भाई टेन है ना, ये देखो दे रखा है you ten metre पर सेकेंड, तो टेन कोस फिफ्टी थ्री डिग्री, और इधर वाला क्या हो जाएगा टेन साइन, भाई you sine alpha, तो you sine fifty three degree ये हो जाएगा। अच्छा और कुछ चाहिए क्या, ग्रेविटेशन भी चाहिए भाई, ग्रेविटेशन भी चाहिए ना, तो नीचे की तरफ होगा एक तो ग्रेविटेशन, अभी अभी बताया यार सारी चीज़ें। ये ग्रेविटेशन होगा कहाँ की तरफ, नीचे की तरफ। तो नीचे की तरफ ये ग्रेविटेशन है तो ये क्या आएगा, माइनस जी कोस थीटा, तो माइनस जी, जी की वैल्यू टेन ले लो, minus ten into cos theta, एक बार तो इसको जी कोस थीटा ही लिखता हूँ, माइनस जी कोस और थीटा कितना है थर्टी सेवन डिग्री। ये बस ये पॉइंट ध्यान रखना आपको। कभी कई बार बच्चे इसमें गलती क्या करते हैं, थीटा की जगह वैल्यू लिख जाते हैं अल्फा की, अल्फा की जगह थीटा की, ये मिस्टेक मत कर देना। देखो माइनस कोस थर्टी सेवन और एक इसका कंपोनेंट यहाँ इस डायरेक्शन में भी होगा, होगा ना, जो वो क्या होगा जी साइन थीटा, तो और वो पॉजिटिव होगा, तो ये G sine theta G sine thirty seven, एक ये यहाँ पे ये हो जाएगा। ये सारी चीज़ें क्लियर। अब आपको पूछ रहा है क्वेश्चन में कि भाई इसका तुम टाइम पीरियड निकालो, ठीक है, टाइम ऑफ फ्लाइट, और साथ में हाइट मैक्सिमम निकालो और रेंज निकालो, ये पूछ रहा है। सबसे पहले सोल्व कर देते हैं टाइम के लिए। देखो टाइम का फॉर्मूला है, उसी के हिसाब से वैल्यू को पुट करो। सबसे पहले टू चाहिए आपको, रख दो टू इंटू इनिशियल वेलोसिटी कितनी है बताओ, टेन। उसके बाद कितना है साइन अल्फा, कितना है अल्फा, अल्फा है फिफ्टी थ्री, तो यहाँ पे साइन अल्फा मतलब साइन फिफ्टी थ्री, ये हमने लिखा sine fifty three degree upon upon G cos theta, तो जी कितना है देखो टेन, और जी कोस थीटा किसके लिए, देखो ना माइनस ना प्लस, तो फॉर्मूला है सीधा जी और कोस थीटा, थीटा कितना है देखो, थीटा आपके पास थर्टी सेवन है, थर्टी सेवन डिग्री रखते हैं। देखो वैल्यूज को पुट करते हैं, फेमस सा ट्रायंगल है हमारा, उसको बना देते हैं।
तो जब थीटा है, जब ये आपका थीटा है और अगर ये 37 है तो इसके सामने वाला होगा हमेशा 3 और ये होगा नीचे वाला 4 और ये होगा 5। अगर आपका जो एंगल है वो कितना है, 53 है, अगर आपका एंगल है वो 53 हो, अगर ये एंगल है वो कितना हो 53, तो फिर ये होगा 4, ये होगा 3 और ये होगा 5। ये दो ट्राइंगल हैं बढ़िया से। अच्छा देखो, और perpendicular base perpendicular, perpendicular base perpendicular upon hypotenuse hypotenuse base, ये तो आप जानते ही होंगे, ये तो पांचवी कक्षा के बच्चे पढ़ते हैं, है ना। देखो तो यहाँ से पांचवी वाले पढ़ लेते हैं क्या, देखते हैं चलो। तो यहाँ पे two into ten sine fifty three, sine fifty three क्या है, 53, ये रहा 53, साइन निकालना है, परपेंडिकुलर अपॉन हाइट, परपेंडिकुलर कितना है 4, हाइट हाइपोटेनियस कितनी है 5, तो 4 अपॉन 5, तो यहाँ पे two into ten into four upon five upon ten into cos thirty seven, cos thirty seven, इसमें है ना 37, तो बेस अपॉन हाइट हाइपोटेनियस, तो बेस कितना है, बेस है 4, 4 अपॉन 5, ठीक है, इसमें सेम आ गया। अच्छा उसमें साइन था, अच्छा इसमें कोस है, ठीक है, तो ठीक है, यहाँ पे ten into four upon five, तो फोर अपॉन फाइव तो पूरा ही कैंसिल आउट, ठीक है, फोर अपॉन फाइव पूरा कैंसिल आउट, ये लो खत्म। 10 से 10 कैंसिल आउट, क्या बचा यार, 2 बचा, 2 सेकेंड। तो time of flight 2 second, this is answer. कहने का मतलब ये है कि इस ऑब्जेक्ट को यहाँ से u वेलोसिटी से आने में, u वेलोसिटी कितनी है 10 मीटर पर सेकेंड, तो इस वेलोसिटी से आने में ये जो टाइम लगा यहाँ तक वो कितना लगा, 2 सेकेंड लगा, 2 सेकेंड में पहुँच गई, है ना। खैर दूसरा आपको निकालना है हाइट मैक्सिमम, तो रखते जाओ बस। सेकंड हमें निकालना है एच मैक्सिमम। देखो सबसे पहले u square sine square alpha, u square कितना है भाई, 10 का स्क्वायर, तो रख दो 10 into ten into sine square alpha, alpha कितना है बताओ, अल्फा कितना है, ये रहा यार अल्फा 53, साइन 53, तो 53 में साइन की वैल्यू बताओ, perpendicular upon hypotenuse, perpendicular 4 upon hypotenuse 5, 4 upon 5 है ना, तो 4 अपॉन 5 का स्क्वायर, तो 4 अपॉन 5 इंटू 4 अपॉन 5, ठीक है, ऊपर का काम खत्म। नीचे का देखो 2 into gravitation, 2 into gravitation आपको क्वेश्चन में दिया है 10, और into cos theta, theta 37 है, कोस थीटा, देखो कोस थीटा तो अभी भी निकाला था ना हमने, थीटा 37, 4 अपॉन 5 ही आएगा, तो इंटू में 2 जी कोस थीटा 4 अपॉन 5। बहुत बढ़िया, बहुत बढ़िया, ज़बरदस्त काम हो रहा है ना, ज़बरदस्त। देखो ये इससे कैंसिल आउट, ठीक है, हाँ एक कैंसिल आउट हो जाएगा, एक का स्क्वायर तो कम से कम गया, नीचे स्क्वायर नहीं था क्या, नहीं है, है ना। देखो तो ये टेन से टेन गया, ये टू से गया फाइव, ठीक है। अब ये फाइव नीचे आएगा तो फाइव से फाइव भी चला जाएगा, इसको ऐसे लिखोगे ना, five into four upon five, five से फाइव गया, क्या बचा, सिर्फ फोर। तो मैक्सिमम हाइट कितना गया, ये ये निकाल रहे थे हम, मैक्सिमम हाइट एच पाँच मीटर गया, कितना गया, four metre, sorry five four metre गया, चार मीटर। This is answer. Time निकाल लिया हमने, हाइट मैक्सिमम निकाल ली, बचती है रेंज, उसको कंसेप्ट से करना पड़ेगा। स्क्रीनशॉट लो। तीसरा क्या चाहिए आपको रेंज के लिए, रेंज, रेंज के लिए आपको चाहिए sir S equals to U T plus half A T square, और डायरेक्शन को स्टडी करना है एक्स को। भाई रेंज तो एक्स में होती है यार, डेफिनेट सी बात है, यहाँ से लेके यहाँ तक ये रेंज है, तो एक्स डायरेक्शन को स्टडी करना है, एक्स डायरेक्शन को स्टडी करना है। डिस्प्लेसमेंट बताओ एक्स में कितना है, वही तो निकालना है sir. Displacement in x equals to R. Initial velocity बताओ कितनी है एक्स डायरेक्शन में, ये रही टेन कोस फिफ्टी थ्री, तो initial velocity in x direction कितनी है, टेन कोस फिफ्टी थ्री। कोस फिफ्टी थ्री कितना होगा, cos fifty three base upon hypotenuse base three upon five, ठीक है। तो ten into ten into three upon five, तो ये टू इंटू थ्री सिक्स लिख दूँ सीधा, खत्म करो ना यार बात को, सिक्स। उसके बाद देखो यहाँ पे क्या चाहिए आपको, टाइम चाहिए, अभी निकाला था हमने, टाइम इक्वल्स टू टू सेकेंड आया तो था, इसी क्वेश्चन के लिए तो किया था। अच्छा, और क्या चाहिए आपको, एक्सलेशन चाहिए, acceleration in x direction, time तो एक्स वाई का सबका same. Acceleration in x direction, x direction में एक्सलेशन कितना है, एक्सलेशन ये है जी साइन थर्टी, जी कितना है ten, sine thirty, sine thirty seven, sine perpendicular upon hypotenuse, thirty seven वाले एंगल में, ट्राइंगल में देखो परपेंडिकुलर थ्री अपॉन फाइव, ठीक है। तो यहाँ से करोगे थ्री अपॉन फाइव तो वही सिक्स आएगा, थ्री अपॉन फाइव टू, तो थ्री इंटू टू जा सिक्स, ठीक है। अब तो बस वैल्यूज को रखना है और आपका काम हो गया। देखो डिस्प्लेसमेंट कितना है आर, देखो डिस्प्लेसमेंट आर है, यू, यू कितना आया हमारे पास, अरे यू कहाँ गया यार, यू ये रहा ना six, six into two plus half acceleration कहाँ है, देखो एक्सलेशन कहाँ है, सिक्स इंटू सिक्स, और टी स्क्वायर, टाइम कितना है देखो टू सेकेंड, तो टू का स्क्वायर कर दो, तो स्क्वायर से ये तो कैंसिल आउट हो ही जाएगा टू, तो बचा क्या देखो यहाँ पे ट्वेल्व, ये आ जाएगा twelve plus six into two, ये भी ट्वेल्व, तो ये आ जाएगी range twenty four metre. This is our answer, है ना। मतलब यहाँ से लेके यहाँ तक जो रेंज है इसकी कितनी है, ट्वेंटी फोर मीटर है, ठीक है, बहुत बढ़िया। और अब इसी टाइप के क्वेश्चन के अंदर आपसे ये पूछता है कि आप रिलेशन निकालो अल्फा और थीटा के बीच। याद है हमने निकाला था अल्फा और थीटा के बीच रिलेशन, तो हमने इक्वेशन यूज करी थी v equals to U plus A T, याद है हमने यूज किया था v equals to U plus A T, और हमने किया था velocity, final velocity equals to zero, हमने किया था final velocity equals to zero. देख लेना दोबारा एक बार जाके पीछे बैक करके देख लो, है ना, final velocity equals to zero. यहाँ पे फाइनल वेलोसिटी जीरो नहीं हो सकती है एक्स डायरेक्शन में, भाई वेलोसिटी फॉर एक्स हमने ये लिखा था velocity for x equals to zero, तब वो सोल्व हो पाया था रिलेशन उन दोनों के बीच, अल्फा और थीटा के बीच। पर यहाँ पे ऐसा नहीं होगा क्योंकि वेलोसिटी जीरो कब होगी यार, फाइनल वेलोसिटी जीरो कब होगी, जब वेलोसिटी घटती जाएगी, समझ पा रहे हो। लेकिन यहाँ तो एक्सेलरेशन नीचे की तरफ है, वहाँ क्या था, एक्स कंपोनेंट ये था और एक्सेलरेशन ऐसे लग रहा था, मतलब डायरेक्शन, मोशन की डायरेक्शन के अपोजिट में एक्सेलरेशन काम कर रहा था, तो उसकी वेलोसिटी कम हो रही थी। पर यहाँ तो जिधर एक्सेलरेशन है उधर ही मोशन है, एक्स में एक्सेलरेशन पॉजिटिव में, मतलब एक्सेलरेशन, अ, जो मोशन है वो पॉजिटिव में और एक्सेलरेशन भी पॉजिटिव में, तो इसकी स्पीड तो बढ़ेगी, तो फाइनल वेलोसिटी जीरो नहीं हो सकती है। तो इसलिए रिलेशन भी थीटा और अल्फा के बीच नहीं निकलेगा, ध्यान रखिए, ठीक है। तो वैसा क्वेश्चन अगर आपसे कभी करता है तो आप बता सकते हैं, इसका स्क्रीनशॉट ले लो। तो ये था सिंपल हमारा आज का वीडियो जिसके अंदर हमने Projectile Motion को स्टडी कर लिया, अ, Inclined Plane के लिए, और यहाँ हमारा Projectile Motion का जो कंसेप्ट है वो कंप्लीट होता है। क्वेश्चंस कभी कंप्लीट नहीं होते, जैसा कि आप सभी जानते हो, क्योंकि क्वेश्चंस तो बहुत हैं, जित-, जितने चाहे क्वेश्चंस आप कर सकते हो। हाँ, अगर आप नीचे इस वीडियो के कमेंट डालते हो कि सर ये क्यों-, कुछ क्वेश्चंस हैं वो भी हम करना चाहते हैं, तो वो डेफिनेटली मैं आपको करवाऊंगा। इन चीज़ों में इंटरेस्ट लेना सीखो। अगर इनमें आप इंटरेस्ट नहीं लोगे तो डेफिनेट सी बात है ये सारी चीज़ें आपको लगेगा कि आपके सर के ऊपर से जा रही हैं, ठीक है। तो फिजिक्स है वो एक बहुत अच्छा सब्जेक्ट है, जितनी सारी चीज़ें आपके आसपास हो रही हैं सब फिजिक्स के अंदर हैं, तो इससे आप बोर हो नहीं सकते। वो कहते हैं ना कि अगर दिलकश हो रास्ता तो फिर फिक्र ही नहीं है, मंजिल ना मिले ना सही फिर भी ज़िंदगी हँसी है। तो चीज़ों में इंटरेस्ट अगर आप लेंगे, डेफिनेट सी बात है, अगर रास्ते को आपने दिलकश बनाया, अगर रास्ते को आपने अच्छा बनाया, तो डेफिनेट सी बात है फिर आपको परवाह नहीं है कि मंजिल मिली नहीं मिली, लेकिन रास्ता हमने बहुत बढ़िया तय किया। तो इसलिए चीज़ों को समझिए, बारीकी से इंटरेस्ट लीजिए और उसके बाद क्वेश्चंस को सोल्व करिए। अब कंसेप्ट अगर आपका क्लियर है तो डेफिनेटली आप क्वेश्चन सोल्व कर पाएंगे। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो के अंदर।
अगर आपने अभी तक इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो कर लीजिए, बेल आइकन को ज़रूर प्रेस करिए। अगर आपने अभी तक इस वीडियो को लाइक नहीं किया है तो कर दीजिए और अपने फ्रेंड्स के साथ इस वीडियो को आप शेयर कर सकते हैं अगर ये वीडियो आपको इन्फॉर्मेटिव लगा है। तो मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए thank you, have a nice day.